चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं बजट एंड Budgetary Control. बहुत ही सिंपल सा चैप्टर और एग्जाम में आपके पास इस पे 10 से 12 नंबर का क्वेश्चन आ सकता है। एकदम फ्री के मार्क्स हैं, बिना मेहनत के। सिर्फ आप अभी जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ वो सारा पढ़िए और ऑटोमेटिकली आपका चैप्टर क्लियर हो जाएगा। देखिए बजट जैसा कि आपको पता है क्या होता है, statement of expected results. Budget हम बिजनेस के वेरियस फंक्शंस के लिए ड्राफ्ट करते हैं, sales budget, production budget, purchase budget, cash budget, labour hours budget. तो हर चीज़ का ऑर्गेनाइजेशन में एक बजट बनाया जाता है जो कि हमारे लिए एक तरह से स्टैंडर्ड्स का काम करता है और उस स्टैंडर्ड्स के अगेंस्ट हम अपनी परफॉर्मेंस को कंपेयर करते हैं और वेरिएंस निकालते हैं, जो कि आपने पिछले चैप्टर में सीखा। अब देखिए बजट जो है वो दो तरीके के हो सकते हैं। सबसे पहला है बेस्ड ऑन कैपेसिटी और सेकंड है बेस्ड ऑन फंक्शन, जिसकी हम लेटर ऑन बात करेंगे। बेस्ड ऑन कैपेसिटी दो तरह के बजट हो सकते हैं, फिक्स्ड बजट और Flexible budget. Flexible budget क्या होता है, सपोज एक ऑर्गेनाइजेशन है, उसकी 100% कैपेसिटी पे अगर वो 100% ऑपरेशन लेवल पे काम करती है तो वो 10,000 यूनिट्स प्रोड्यूस कर सकती है। लेकिन प्रैक्टिकली ये पॉसिबल नहीं है कि हर ऑर्गेनाइजेशन 100% कैपेसिटी पे ही ऑपरेट करे। तो ऑर्गेनाइजेशन क्या करती है, वो डिफरेंट लेवल्स पे अपने बजट बनाती है कि अगर अगले महीने उसने 70% कैपेसिटी पे ऑपरेट किया तो उसके क्या खर्चे आएंगे, या 80% कैपेसिटी पे ऑपरेट किया तो क्या खर्चे आएंगे, 90% कैपेसिटी पे ऑपरेट किया तो क्या खर्चे आएंगे, 100% कैपेसिटी पे ऑपरेट किया तो क्या खर्चे आएंगे। क्योंकि देखिए कैपेसिटी, किस कैपेसिटी पे वो ऑपरेट करेंगे that will depend on sales, yes और नो। तो जब वो वेरियस कैपेसिटी लेवल पर अपने बजट्स बनाते हैं तो that is called as flexible budget. इसके अंदर हम मल्टीपल बजट्स बनाते हैं फॉर मल्टीपल एक्टिविटी लेवल्स। जबकि फिक्स्ड बजट के अंदर क्या होता है, कोई डिफरेंट डिफरेंट लेवल्स पर बजट नहीं बनाया जाता, एक सिंगल बजट बनाया जाता है, चाहे वो 100% का बनाया जाए, चाहे वो 80% का बनाया जाए, चाहे 90% का, बट बनाया एक ही सिंगल बजट जाता है। फिक्स बजट एग्जाम में आने के चांसेस बहुत रेयर हैं। जो एग्जाम में आपसे पूछा जाएगा वो Flexible budget ही पूछा जाएगा, ठीक है। तो फिक्स बजट क्या है, remains fix irrespective of activity level, और flexible budget multiple budgets for multiple activity levels. एक क्वेश्चन से मैं आपको समझाता हूँ, ज़्यादा अच्छा समझ में आएगा। देखिए एक फैक्ट्री है which expects to operate seventy seven thousand hours at seventy percent level of activity. अगर वो 70% लेवल ऑफ एक्टिविटी पे ऑपरेट करते हैं तो 7000 आवर्स जो है ऑपरेशन होंगे। उन्होंने आपको कुछ डिटेल्स दी हैं। Variable expenses 1260, semi variable expenses. देखिए सेमी वेरिएबल में कुछ पार्ट जो होता है फिक्स्ड होता है और कुछ पार्ट जो होता है वो क्या होता है, वेरिएबल होता है, यस और नो। इसके बाद फिक्स्ड एक्सपेंसेस 1800। उसके बाद उसने आपको बोला है the semi variable expenses goes up by 10%। जो सेमी वेरिएबल एक्सपेंसेस हैं वो 10% बढ़ जाते हैं अगर आप 85 से 95% एक्टिविटी लेवल पे ऑपरेट करते हैं, और 20% बढ़ जाते हैं अगर आप अब हम 95% जो है ऑपरेट करते हैं, लिखा हुआ है एंड बाय 20% अगर आप 95% एक्टिविटी से अबव ऑपरेट करते हैं तो आपको एक Flexible budget बनाना है 80%, 90%, 100% एक्टिविटीज़ पे। बस ध्यान से सुनिए, अभी कुछ भी नोट डाउन नहीं करना, बहुत सिंपल चीज़ है, कुछ भी नहीं है यार, फ्री के मार्क्स हैं इसके अंदर। देखो 7000 आवर्स है, अगर 70% लेवल ऑफ एक्टिविटी है, येस और नो, तो अगर मैं जो भी फुल एक्टिविटी लेवल है, जो भी फुल कैपेसिटी है, उसका जो 70% है that is equivalent to 7000 hours, yes और नो। तो जो आपकी फुल कैपेसिटी है वो कितनी होगी, 7000 divided by 70%, 7000 divided by 70 multiply by 100, this comes out to be how much, 10,000 hours. आया ना? तो वो आपसे बोल रहा है आपको बजट बनाने 80, 90 और 100% पे, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए statement showing budget at various activity level particulars, 70 का उसने दिया ही हुआ है, 80, 90 और 100 पे हमें और बनाना है। सबसे पहले देखिए variable expenses directly vary with the level of expenses, yes और नो। तो देखिए 1260 रुपये का खर्चा था जब आपका 70% एक्टिविटी लेवल था, 1260 रुपये का खर्चा है जब आपका एक्टिविटी लेवल क्या है 70%। तो आप एक बात बताओ 80% पे आपका कितना होगा, तो उसके लिए आपको क्या करना है, ध्यान से देखिए। फुल आ, सबसे बड़ा तरीका, बढ़िया तरीका जो है वो क्या है, फुल कैपेसिटी अगर आप ऑपरेट करते हैं, जस्ट आपको समझाने के लिए है, उसका 70% पे आपका वेरिएबल एक्सपेंस है 1260, ठीक है। तो फुल कैपेसिटी पे आपका वेरिएबल एक्सपेंस कितना होगा आप ये निकालो। तो can I write 1260 divided by 70% मतलब इंटू 100, तो आप देखिए कितना आ रहा है 1800, ठीक है। फुल कैपेसिटी पे कितना है 1800। तो अब अगर मुझे 80% पे निकालना है तो 1800 को 80%, 90% पे निकालना है तो 1800 को 90% और 100% पे निकालना है तो 1800 का 100%। समझ में आया ये? अरे बहुत सिंपल है यार, कुछ भी नहीं है, और सिंपल है, देखना है तो ऐसे निकाल लो सीधे कैलकुलेटर पे। 1260 वॉज फॉर 70%, तो 80% के लिए क्या होगा, देखो कितना आ रहा है, सीधे ऐसे निकाल लो बेशक आप, अगर वो नहीं समझ में आया तो। 1260 अगर 80% के लिए था तो 90% के लिए क्या होगा, या 1260 अगर आपका 70% के लिए था तो फिर 100% के लिए आपका कितना होगा, ठीक है। तो आप ऐसे भी इसे निकाल सकते हैं, समझ में आ गया। अब सेमी वेरिएबल एक्सपेंसेस कितने हैं, 1200, 80% पे भी ये 1200 रहेंगे क्योंकि 10% बढ़ते तो हैं, बट कब, जब एक्टिविटी लेवल 85% से 95% के बीच में आता है।
तो यहाँ तो अभी आपका 80% ही एक्टिविटी लेवल, नेक्स्ट है 90%, मतलब 85 से 95 के बीच में आ गया, तो अब 10% बढ़ जाएंगे, 1200 का 10% बढ़ के कितना हो गया 1320, 1320। फिर 20% बढ़ जाते हैं अगर अब हम 90% है तो यहाँ पे 100% है अगर, तो 95 से अबव ही है, तो 1200 में 20% आप ऐड कर देंगे 1440, ठीक है। देखिए क्वेश्चन का कोई फॉर्मेट नहीं होता, जो क्वेश्चन की इंस्ट्रक्शन है वो आपको फॉलो करनी है, हर क्वेश्चन अलग होगा। सिर्फ आपको बजट बनाना है, एक्सपेंसेस बताएगा, सीधा सीधा ऐड कर देना है, दैट्स इट, और कुछ नहीं है। अब फिक्स्ड एक्सपेंसेस उसने आपको दिए 1800, आपको पता है हर लेवल पे आपके एक्सपेंसेस जो फिक्स्ड एक्सपेंसेस हैं हर लेवल पे क्या रहते हैं, सेम। तो 70 पे भी सेम, 80 पे भी सेम, 90 पे भी सेम, 100 पे भी सेम, और ये जो है आपका देखिए बजट तैयार हो गया, ठीक है। तो अब समझ में आया Flexible budget क्या है, multiple budgets for various activity levels. ये समझ में आया आपको, हमने हर एक्टिविटी लेवल पे बनाया। सर क्या 70 का बनाना जरूरी था क्वेश्चन में, तो बोला नहीं था। देखिए मैं तो एडवाइस करूंगा कि जो एक्टिविटी लेवल गिवन है उसको भी लिख लीजिए, उससे आपको आइडिया बहुत अच्छा मिलता है, ठीक है। और ये वेरिएबल एक्सपेंस का एक तरीका तो मैंने आपको ये बता दिया, और दूसरा तरीका यहाँ पर आपको सिखाया था, जो आपको अच्छा लगे वो आप फॉलो कर लीजिएगा, ठीक है। क्या वर्किंग नोट में दिखाना जरूरी है सर? देखिए अगर 3 नंबर तक का क्वेश्चन है तो मत दिखाइए, बट हाँ 5 से 7 नंबर का क्वेश्चन आता है तो फिर आपको इसे वर्किंग नोट में प्रॉपर करके दिखाना पड़ेगा वेरिएबल एक्सपेंस की सारी कैलकुलेशंस को। समझ में आया? श्योर। बहुत ही सिंपल चैप्टर है, फ्री के मार्क्स हैं, बिल्कुल मत घबराओ, मतलब इसको बस एक बार करके छोड़ दो। इस चैप्टर के साथ तो मैं बच्चों को कहता हूँ रिवीजन की भी हमें जरूरत नहीं होती, इतना सिंपल चैप्टर है, एक बार कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में घुस जाए, ठीक है। फटाफट इसे अब आप सारा नोट डाउन करिए, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है। A department of company X attains sale of rupees 6 lakh at 80% of its normal capacity. अगर जो भी उसकी नॉर्मल कैपेसिटी है उसके 80% पे जब वो ऑपरेट करते हैं तो उनकी सेल आती है 6 लाख रुपए, ठीक है। उसके बाद आपको कॉस्ट गिवन है, admin cost 90,000 rupees, general expense 2% of sales. अब देखिए सेल से लिंक है, अब सेल अगर 80% पे आपको 6 लाख गिवन है तो समझ में आता है 2% of sale, sale is variable तो ये एक्सपेंस भी वेरिएबल है। Depreciation fixed, rate and taxes fix, ये फिक्स्ड। देखिए जिनका अमाउंट आपको गिवन है वो फिक्स्ड एक्सपेंसेस है, और जिसके आगे ऐसे लिखा हुआ है 2% ऑफ सेल, मतलब सेल फ्लक्चुएट होगी तो ये भी फ्लक्चुएट होंगे, तो by default these are variable expenses. Selling cost में देखिए सारे वेरिएबल है, 8211, डिस्ट्रीब्यूशन कॉस्ट में वेजेस, फिर ये दोनों वेरिएबल हैं। Drop flexible admin selling and distribution cost budget operating at 90, 100 and 110%। अब सर 110% गिवन है, ठीक है, अपनी कैपेसिटी से ऊपर जाके काम कर रहे हैं, ओवर टाइम लगा रहे होंगे, घबराने की जरूरत नहीं है। तो हम बजट बनाते हैं अपना नॉर्मल। देखिए जरा, statement showing budget at various activity levels, particular 80 पे हमें गिवन है 90, 100, 110। बिल्कुल भी नहीं घबराना, देखो खुद ही करो क्वेश्चन। सबसे पहले एडमिन कॉस्ट लिखो, ऑफिस सैलरीज सब में सेम रहेंगी, क्योंकि फिक्स्ड एक्सपेंस है ninety thousand, ninety thousand, ninety thousand, yes और नो, पक्का श्योर। तो आप देखिए यहाँ पर मैंने लिखा है एडमिनिस्ट्रेटिव बजट, ऑफिस सैलरी, सबके अंदर आप देखिए नाइन्टी थाउजेंड आपका जो सेम अमाउंट है वो आएगा। इसके बाद आप देखिए general expenses that is two percent of sales. अब एटी परसेंट पे आपकी जो सेल्स है वो कितनी है, छह लाख रुपए है, तो छह लाख का दो परसेंट कितना आता है, बारह हजार रुपए। अब नाइन्टी परसेंट पे सेल्स कितनी होगी वो सबसे पहले आपको निकालनी पड़ेगी, यस और नो। तो एक तरीका तो देखिए क्या है, छह लाख को आप डिवाइड कर दीजिए एटी से और मल्टीप्लाई कर दीजिए नाइन्टी से, ठीक है। एक तरीका तो आपके पास ये है सेल्स को निकालने का, छह lakh divided by eighty multiply by ninety, तो ये आपका आ जाता है कितना, सिक्स लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड, ठीक है। तो नाइन्टी परसेंट पे आपकी सेल्स होंगी कितनी, सिक्स लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड, और जनरल एक्सपेंसेस आपके कितने हैं, दो परसेंट। तो देखिए सिक्स लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड का टू परसेंट, समझ में आया आपको। इसके बाद उसने आपसे पूछा है किस पे, हंड्रेड परसेंट पे, तो सिक्स लाख अगर एटी परसेंट पे सेल है तो हंड्रेड परसेंट पे कितनी होगी, तो ये आप देखिए आ जाता है आपका सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड, ठीक है। ये है सेल्स एट नाइन्टी परसेंट लेवल, ये है सेल्स एट, ये आप वर्किंग नोट बना लीजिएगा, एट हंड्रेड परसेंट लेवल, ठीक है। फिर सेल्स एट हंड्रेड एंड टेन परसेंट, तो सिक्स लाख थी एटी परसेंट पे, तो हंड्रेड एंड टेन पे कितनी होगी, एट लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, ठीक है। तो दो परसेंट आपको लेना है, घबराने की जरूरत नहीं। सेवन फिफ्टी का टू परसेंट, एट ट्वेंटी फाइव का टू परसेंट, समझ में आया आपको, श्योर। इसके बाद डेप्रिसिएशन है सेवेंटी फाइव हंड्रेड, तो डेप्रिसिएशन फिक्स्ड है, एज इट इज सब पे लिख देंगे, ठीक है। इसके बाद रेंट एंड टैक्सेस eight seven five zero है, फिक्स रहेगा आपका, तो ये आपका टोटल आ गया एडमिन का। अब देखिए यहाँ सारा पर सेल्स का ही खेल था, तो आप फटाफट निकाल लेंगे सिक्स सेवेंटी फाइव का एट परसेंट, फिर सेवन फिफ्टी का एट, फिर एट ट्वेंटी फाइव का। ये देखिए सारा परसेंटेज हमने निकाल रखा है। ये फोर्टी एट तो आपको गिवन ही एट परसेंट था, तो कितनी सेल थी, सिक्स लाख, सिक्स लाख का एट परसेंट कितना हो गया, फोर्टी एट थाउजेंड। ये क्या है, ये सिक्स सेवेंटी फाइव का एट पे, ये कितने का है, सेवन फिफ्टी का एट परसेंट, ये कितने का है, एट लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का एट परसेंट। सेम वे आपका यहाँ पर सिक्स लाख का two percent, six seventy five, seven fifty का, और ये आपका एट ट्वेंटी फाइव का। समझ में आई बात? तो ये सीधे सीधे आपको इसका कोई वर्किंग नोट दिखाने की ज़रूरत नहीं, ज़्यादा आपका मन करता है तो यहाँ पे लिख लीजिए बेशक कि एट्टी परसेंट पे सेल्स इतनी है, नाइन्टी परसेंट पे सिक्स सेवेंटी फाइव होगी। बेशक आप एक ऊपर सबसे कॉलम बना सकते हैं आपका मन करे तो, और यहाँ पर सेवन फिफ्टी और यहाँ पर आपका एट लाख ट्वेंटी फाइव, ठीक है। ये आपका मन करे तो, बाकी ये वर्किंग नोट में दिखा दिया, उसकी ज़रूरत नहीं है, आप सीधी कैलकुलेशन कर सकते हैं। फिर उसने वन वन परसेंट बोला है तो सीधे सीधे हमने वन वन परसेंट लिखा दिया, ठीक है। इसमें उम्मीद करता हूँ कोई दिक्कत नहीं है, टोटल हो गया। Same way distribution expense, wages as it is लिख देंगे, रेंट और other expenses as a percentage of sales लेना है तो वो सेल्स की परसेंटेज ले लेंगे, ठीक है। तो इसमें कुछ भी नहीं है टेक्निकल, ये आपका इसका टोटल आ गया। तो एडमिन का हो गया, सेलिंग एक्सपेंस का हो गया, डिस्ट्रीब्यूशन का। मन करता है इनमें तीनों का टोटल करके भी आप दिखा सकते हो। तो देखिए Flexible budget में कुछ भी नहीं है। आप देखो क्या है इसमें सिखाने के लिए, क्या सिखा रहा हूँ मैं आपको, चौथी पांचवी की कैलकुलेशन सिखा रहा हूँ और सारी चीज़ें तो वो क्वेश्चन में इंस्ट्रक्ट करता है, ऐसे करना है, वैसे करना है, वैसे करना है। कुछ ऐसा नहीं है कि आपको कुछ इसमें कॉन्सेप्ट सीखना है। Question will provide the instruction and accordingly you have to move on, that's it. ये आपका पूरा बजट चैप्टर, ठीक है। चलिए क्वेश्चन खुद करिएगा, फिर जहां आपको प्रॉब्लम आए फिर आप देखिएगा, तभी आपकी बहुत अच्छी प्रैक्टिस हो सकती है। नहीं तो देखिए अगर आप सिर्फ कॉपी पेस्ट कर रहे हैं कि सर ने क्या किया उसे फटाफट कॉपी पेस्ट कर लो, तो एग्जाम में आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत आएगी। अगर आपको नंबर लाने हैं प्रैक्टिकल पेपर्स में, तरीका यही है, मैं समझा देता हूँ, आप समझ लीजिए, उसके बाद खुद क्वेश्चन करिए और जहाँ आपको दिक्कत आती है फिर उसके बाद आप चेक करिए कि आपको दिक्कत कहाँ आ रही है, फिर आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, आपके सारे प्रैक्टिकल पेपर्स बहुत अच्छे स्ट्रॉन्ग हो जाएंगे, ठीक है। चलिए काफ़ी एक अच्छा क्वेश्चन है ये जो हम शुरू करने जा रहे हैं और एग्जाम में मेरे हिसाब से ट्वेल्व मार्क्स तक ये क्वेश्चन परफेक्ट फिट हो सकता है आपके, बड़े ध्यान से देखिएगा। Action plan manufacturers normally produce 8000 units of their product in a month. वो 8000 यूनिट्स हमेशा प्रोड्यूस करते हैं in their machine shop. For the month of January they had plan for a production of 10,000 units, but जनवरी के लिए उन्होंने प्लान किया कि 10,000 यूनिट्स हम प्रोड्यूस करेंगे, लेकिन कुछ कैंसिलेशन हो गए कॉन्ट्रैक्ट्स के जनवरी मिड में और वो सिर्फ 6000 यूनिट्स का ही प्रोडक्शन कर पाए, ठीक है। Indirect manufacturing costs are carefully planned and monitored in the machine shop and the foreman of the shop is paid 10% of the savings as bonus. जो उनका कंट्रोलिंग सिस्टम है, कॉस्ट कंट्रोलिंग पे उनका बहुत ज़्यादा ध्यान रहता है और फॉरमैन को जितनी वो कॉस्ट सेव कर पाता है उसका 10% जो है एज ए बोनस दिया जाता है। When in any month the indirect manufacturing cost is less than the budgeted provision. ये लाइन ना भी लिखी होती तो कोई फर्क नहीं पड़ता। वो कह रहा है कि अगर आपकी जो एक्चुअल कॉस्ट है वो बजट की कॉस्ट से कम आती है तो उसको 10% ऑफ सेविंग्स दिया जाता है। The foreman has put in a claim that he should be paid bonus of 88.50 for the month of January. Foreman कह रहा है कि मुझे अट्ठासी रुपये पचास पैसे का बोनस मिलना चाहिए जनवरी का। The work manager wonders how anyone can claim bonus when the company has lost a sizable contract. Work manager कह रहा है यार ये कैसे हो सकता है जब हम लोगों का एक अच्छा खासा कॉन्ट्रैक्ट ही कैंसिल हो गया और सिर्फ हम 6000 यूनिट्स की प्रोडक्शन कर पाए जो हमने 10,000 सोची थी, और ये अपना बोनस मांग रहा है, कैसी कैसी बातें कर रहा है। चलो the relevant figures are as follow. Salary of foreman जो नॉर्मल मंथ में आती है, जनवरी में जो उन्होंने प्लान करी थी और जो एक्चुअल आई। ओके, इसके बाद अगर आप देखें इनडायरेक्ट लेबर गिवन है, मटेरियल, रिपेयर, सारे एक्सपेंसेस की आपको फिगर गिवन है। देखो ये है नॉर्मल मंथ की, ये है जो उन्होंने जनवरी के लिए प्लान की थी, और ये है जो एक्चुअल कॉस्ट आई उनकी जनवरी में। Do you agree with the work manager? Is the foreman entitled to pay bonus? Subordinate your answer with the facts and figures. देखिए बड़े ध्यान से आपको चीज़ों को समझना है जो मैं अब आपको बताने जा रहा हूँ। देखिए ये जो आपको एक्सपेंसेस गिवन है ये कितनी यूनिट्स पे गिवन है सारे? नॉर्मल आप 8000 यूनिट्स करते हो, जनवरी में उन्होंने 10000 यूनिट्स की प्लानिंग की थी, ठीक है। एक्चुअल मतलब हुआ कितना, 6000 यूनिट्स एक्चुअल तो ये हुए, ठीक है। बड़े आराम से देखो, आप बड़े ध्यान से देखो कि 8000 यूनिट्स और 10000 यूनिट्स, रिवर्स देखो, रिवर्स चलते हैं, इंश्योरेंस दोनों लेवल पे सेम है, चाहे 8000 यूनिट्स होता है चाहे 10000 यूनिट्स, मतलब ये एक तरह से आपका फिक्स्ड एक्सपेंस है। यहाँ भी 800 है, यहाँ भी 800 है, तो ये भी आपका एक तरह से क्या है, फिक्स्ड एक्सपेंस है। रेट्स एंड टैक्सेस यहाँ भी 150 है, यहाँ भी 150 है, तो ये भी एक तरह से आपके लिए क्या है, फिक्स्ड है, ठीक है। अब टूल्स कंज्यूम्ड आप देखो यहाँ पे 320 थे, जबकि यहाँ पर कितने हैं, 400, हाँ या ना। So now it can be variable और it can be semi variable. Sir variable और सेमी वेरिएबल क्या बोल रहे हो आप, बड़े ध्यान से समझना जो मैं आपको बता रहा हूँ, बड़े आराम से देखो। चेक करने का तो वैसे एक सबसे देसी तरीका होता है कि ये वेरिएबल है या सेमी वेरिएबल। आप 320 को 8000 से डिवाइड करो, देखो ये कितना आता है 320 को 8000 से डिवाइड करने पे, तो ये आपका आता है 0.04। सबसे देसी तरीका बता रहा हूँ। 400 को आप 10,000 से डिवाइड करो तो ये कितना आता है 0.04। अगर ये दोनों पर यूनिट सेम आ रहे हैं, पर यूनिट अगर ये दोनों सेम आ रहे हैं तो आप इसको आंख बंद करके कह सकते हो कि ये वेरिएबल है, क्योंकि वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट क्या होती है, सेम होती है। ये मैं आपको बहुत बार पहले भी बता चुका हूँ कि आप इसको 8000 से डिवाइड करें, पर यूनिट कॉस्ट निकालिए दोनों में, अगर दोनों सेम आ रही है तो you can say it's variable. समझ में आई बात, बड़ा एकदम क्लियर है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो ये जो आपका एक्सपेंस है ये कैसा हो गया आपका, वेरिएबल हो गया, हाँ या ना, श्योर। सेम वे अब देखिए पावर, यहाँ 800 है, यहाँ 875 है, तो पावर के लिए हम करें, बड़े ध्यान से देखना, 800 डिवाइडेड बाय 8000, तो ये आपका कितना आता है देखो 800 डिवाइडेड बाय 8000, this comes out to be 0.1। फिर यहाँ पर 875 डिवाइडेड बाय 10,000, तो यहाँ देखो कितना आता है आपका, सेम तो नहीं आ रहा, 0.0875। ये देखो करके नहीं दिखाना आपको, आपकी रफ वर्किंग के लिए, तो आपको हिंट मिल गया कि ये एक तरह से क्या है, सेमी वेरिएबल है, सेमी वेरिएबल कॉस्ट ये है, ठीक है। ये हिंट के लिए है कि भैया आपको पता लग सके कि कौन सी वेरिएबल, देखो फिक्स्ड में कभी दिक्कत नहीं आएगी, वो हर लेवल पे सेम होती है। आपने देखा वेरिएबल में जो है वो हो सकता है वेरिएबल, हो सकता है सेमी, तो उसकी पहचान मैंने आपको बताई कि एग्जाम में फटाफट पहचान कैसे करनी, समझ में आया। अब मैं आपको एक बड़ा अच्छा तरीका बता रहा हूँ बाइफर्केशन करने का, आप हमेशा उसी तरीके से करेंगे। अब देखो सेमी वेरिएबल है तो सेमी वेरिएबल के अंदर कुछ पार्ट जो है वो फिक्स्ड होता है और कुछ पार्ट जो है वो वेरिएबल होता है, कुछ पार्ट फिक्स्ड होता है और कुछ पार्ट क्या होता है वेरिएबल। तो हमें अलग करना है कि फिक्स्ड कितना है और वेरिएबल कितना है। कैसे करेंगे वो बात मैं आपको अब सिखाने जा रहा हूँ, बड़े ध्यान से देखिएगा, ठीक है। एक छोटे से वर्किंग नोट से पावर, ये पावर का है, हमें पता लग गया भैया वो सेमी वेरिएबल। आप देखिए सबसे पहले क्या करेंगे, देखिए वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट उसमें से आपको निकालनी। वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट निकालने का एक बड़ा सिंपल सा फॉर्मूला होता है, change in total cost divided by change in production. आप देखो यहाँ पर आपकी जो कॉस्ट है वो 800 से कितनी चेंज हुई, डेल्टा इन कॉस्ट अगर आप देखो तो कितनी चेंज हुई कॉस्ट, 75 चेंज हुई, यस और नो। तो आप देखिए यहाँ पर मैंने लिया चेंज इन टोटल कॉस्ट 75, जबकि प्रोडक्शन अगर आप देखें तो 8000 से कितनी हुई है, 10000, हाँ या ना। अरे भाई ये देखो 8000 थी यहाँ पर, यहाँ कितनी है 10000। प्रोडक्शन में कितना चेंज आया 2000, कॉस्ट में कितना चेंज आया 75। तो आप दोनों को आपस में डिवाइड कर दो, ये आ गया आपका वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट। बहुत सबसे देसी तरीका इकोनॉमिक्स के तरीके से आपको समझा रहा हूँ, बुक्स में देखोगे बहुत अलग अलग चीज़ें मिलेंगी। इकोनॉमिक्स का कॉन्सेप्ट है, वेरिएबल कॉस्ट निकालनी है, change in total cost divided by change in production, 0.075 per unit. अब आप देखो जब आप 80% कैपेसिटी लेवल पर हो, आप कितनी यूनिट्स बना रहे हो, 8000 यूनिट्स। 8000 यूनिट्स में पॉइंट पर यूनिट कॉस्ट कितनी है, 0.0375, तो ये तो आ गई वेरिएबल कॉस्ट, यस और नो। और उसमें आपने जो भी फिक्स्ड एक्सपेंसेस हैं जो उस लेवल के वो ऐड किए होंगे, हाँ या ना। तो आपका टोटल बना कितना, 800। आप देखो वहां पे कॉस्ट कितनी थी बेटा, 800 ही थी ना, यस और नो, हाँ या ना। जरूरी नहीं 80 पे करना है, आप 100 पे भी कर सकते हैं, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो 8000 पर यूनिट कॉस्ट इतनी थी, वो कैसे निकली समझ में आ गया, स्टेप वन क्लियर है। This is the step one जो आपको क्लियर होना चाहिए कि सेमी वेरिएबल में वेरिएबल कॉस्ट कैसे निकालनी। फिर कोई भी कैपेसिटी लेवल आप पकड़ लो, चाहे 80 पकड़ो चाहे 100 पकड़ लो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। 8000 यूनिट्स ये थी पर यूनिट वेरिएबल कॉस्ट, तो ये वेरिएबल कॉस्ट आ गई आपकी टोटल वेरिएबल कॉस्ट। और टोटल फिक्स्ड कॉस्ट क्या है मुझे नहीं पता, बट मुझे पता है टोटल कॉस्ट 800 है। Now TVC plus TFC is total cost. अब टीवीसी आपका आ गया, इन दोनों को आपस में इंटू करो 300। टीएफसी मुझे निकालना है तो मेरा टोटल फिक्स्ड कॉस्ट आ गया कितना, 500 रुपये, कि मेरा जो फिक्स्ड एक्सपेंसेस हैं वो कितने हैं, 500 हैं।
मेरी बात समझ में आई आपको? श्योर। पावर यहाँ पे क्या है, एक सेमी वेरिएबल कॉस्ट। अब आप 60 देखिए, अब हुआ क्या, आप जरा ध्यान से समझना, हमने एक्चुअली में बनाई कितनी, सिर्फ 6000 यूनिट्स, 6000 यूनिट्स ही तो हम बना पाए। तो मैंने उसको लिख दिया है 60% कैपेसिटी लेवल। एक्चुअली ये मैंने कैसे लिख दिया मैं आपको ये भी बता दूं। आ, मैंने अज्यूम कर लिया कि 10,000 यूनिट जो है वो 100% कैपेसिटी लेवल है। ये आप लिख देना 10,000 यूनिट्स, आप लिख सकते हो, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है वहाँ पर, एज 100% कैपेसिटी लेवल। तो उस हिसाब से 8000 आपका 80% हो जाता है, 6000 आपका 60% हो जाता है। ठीक है, तो 60% पे आपको निकालना है क्योंकि आपने 6 पे ऑपरेट किया, तो 6000 0.375 पर यूनिट आपका था, 500 रुपये उसमें फिक्स्ड एक्सपेंस है। तो जिस लेवल पे आपने ऑपरेट किया उसका आपका खर्चा कितना आना चाहिए था, 725 रुपये। समझ में आई बात? अरे भाई जनवरी में आप एक्चुअल प्रोडक्शन कितना किया आप लोगों ने, 60% ही किया ना, आया ना 6000 यूनिट्स। तो 6000 यूनिट्स पे हमने उसे निकाल लिया, फिक्स्ड हमें पता लग गया, वेरिएबल पता लग गया। ठीक है, चलो बजट भी देख लो। Statement showing flexible budget at various level, expense in normal month for the January कितना होना चाहिए था, एट 60% लेवल कितना होना चाहिए था। बस अब ये तीन चीज़ें देखो, ये आपको नहीं देखने। देखो लास्ट रिवर्स शुरू करता हूँ। इंश्योरेंस फिक्स था 80 पे भी और 100 पे भी, तो 60 पे भी आपका सेम रहेगा। Same way with the depreciation you can see, same way with the rates and taxes you can see. ठीक है, अब देखिए टूल्स कंज्यूम जो है आपका 320, 400 हमने देखा था ये वेरिएबल है, ये नो। तो अगर 320 है, ये 400 है, तो ये आपका कितना आएगा, 240 आएगा। अब ये मत पूछना कैसे, अरे भाई 0.04 आया था यहाँ, तो 6000 पे इंटू 0.04 करो कितना आता है, 240 तो आता है, देखो करके 240। ठीक है, पावर का भी आपने देखा 800, 875 और 60% पे कितना आया, 725। समझ में आ गया? श्योर। अब है रिपेयर एंड मेंटेनेंस, देखिए 600 है और यहाँ पे कितनी है, 650, दिख रहा है आपको? तो देखिए मैंने निकाल रखा है repair and maintenance, variable cost per unit, change in TC, change in production, same तरीका एकदम, 50 और यहाँ पे 2000, तो ये आ गया आपका कितना, 0.025 पर यूनिट। फिर 80% पे ये आपकी टोटल वेरिएबल कॉस्ट, सेम तरीका एकदम, कुछ भी नहीं है। पावर समझ में आ गया तो ये आ गया टीवीसी टीएफसी और ये आपकी टीसी। अभी बस समझने पे फोकस करो, प्लीज़ नोट डाउन मत करो। तो ये आपका हो गया 200, टीएफसी 600, तो इसमें फिक्स्ड एक्सपेंस आपके आ गए 400। रिपेयर एंड मेंटेनेंस एक सेमी वेरिएबल कॉस्ट है आपकी। 60% कैपेसिटी लेवल पे निकालना है तो 6000 इंटू 0.025, ये तो हो गया टोटल वेरिएबल कॉस्ट, ये है आपकी टोटल फिक्स कॉस्ट, तो ये आ गई आपकी टोटल कॉस्ट।
ठीक है, 550। तो यहाँ पर ये देखिए 550 और ये आपको गिवन थी, ठीक है। फिर आपका इनडायरेक्ट मटेरियल देखिए यहाँ 800 है, यहाँ 1000 है, ये आप देख सकते हैं निकाल के क्लियरली कि ये वेरिएबल कॉस्ट आएगी आपकी, कोई इसमें दिक्कत नहीं है आपको, ठीक है। तो 800, 1000, तो 60 पे 600। फिर आपका इनडायरेक्ट लेबर है 720, 900, इसको निकालिए। बेशक variable cost per unit 180 by 2000, 0.09 per unit, ठीक है। तो 80% कैपेसिटी लेवल पे आपने देखा total variable cost, total fixed cost और 720। तो ये आप देखेंगे फिक्स्ड कॉस्ट नील आ रही है। क्यों नील आ रही है? क्योंकि अगर आप देखें, आप अगर गलती से वर्किंग नोट बना भी लेंगे ना, घबराने वाली बात नहीं है, क्योंकि देखो मैं जानबूझ के वर्किंग नोट आपको 720 है, 720 was the cost at 8000 level, so this comes out to be 0.09 and 900, sorry how much, 900, yes, 900 is the cost at 10,000 level, so again this comes out to be 0.09। तो है ये वेरिएबल कॉस्ट ही, ठीक है। तो इस वर्किंग नोट की रिक्वायरमेंट नहीं है, लेकिन मैंने आपको इसलिए बताया है कि अगर आप इसे गलती से ऐसे कर भी लेते हैं तो फर्क नहीं पड़ेगा। 0.09 पर यूनिट, आप टोटल वेरिएबल कॉस्ट आप देखेंगे फिक्स कॉस्ट जो है ऑटोमेटिकली क्या आ जाएगी, नील आ जाएगी। क्यों? क्योंकि 100% क्या है, वेरिएबल। क्यों रिवर्स चला रहा था क्वेश्चन, अब आपको समझ में आ गया होगा। क्यों ये वर्किंग नोट बनाया आपको समझ में आ गया होगा कि वर्किंग नोट जो मैं आपको सिखाया ना, ये तरीका ये नुकसानदायक नहीं है। इनफैक्ट कोई सेमी वेरिएबल है, सॉरी कोई वेरिएबल कॉस्ट है और आपने उसमें ये अब लगा भी दिया तो आपकी ऑटोमेटिक फिक्स कॉस्ट जो है वो नील आ जाएगी। और बाकी वेरिएबल कॉस्ट आइडेंटिफिकेशन का तरीका मैंने आपको बता दिया। तो वर्किंग नोट एज सच आपको एग्जाम में बनाने की जरूरत नहीं, लेकिन मैंने आपको इसलिए सिखाया है, यहाँ बताया है ताकि आपको समझ में आ सके कि एग्जैक्टली कॉन्सेप्ट है क्या। अभी आप नोट मत करिएगा इसको, आपको आ, आपका वन नंबर ये है, सेकेंड नंबर ये है, ठीक है, और दैट्स इट. दो ही वर्किंग नोट बनाने। इसका आपको वर्किंग नोट बनाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ मैंने इसलिए बताया है कि अगर आपने वेरिएबल में गलती से बना भी दिया तो ऑटोमेटिक फिक्स कॉस्ट आपकी नील ही आनी है, तो घबरा मत जाना। और उसको वेरिएबल को निकालने का तरीका मैंने आपको बता दिया। तो देखिए 720 या 900, तो यहाँ ऑटोमेटिक कितनी आएगी, 540, ठीक है। अब इसके बाद सैलरी ऑफ फोरमैन देखिए सब जगह एकदम सेम है, तो it will be 1000 1000 1000। समझ में आया 12 नंबर का क्वेश्चन क्यों है, ठीक है। चलो अब 60% लेवल पे कायदे से ये खर्चे आने चाहिए थे, लेकिन एक्चुअल एक्सपेंसेस जो उसने किए वो आपको ये सब दिए।
ठीक है, तो आप एज इट इज लिख दीजिए एक्चुअल। अब देखिए यहाँ वन थाउजेंड था, वन थाउजेंड हुआ तो कोई डिफरेंस नहीं हुआ। यहाँ पाँच सौ चालीस आना चाहिए था, बट इस भाई साहब ने खर्चा किया छः सौ रुपये का, तो, तो एडिशनल खर्चा हुआ, सेविंग कहाँ हुई, तो नेगेटिव हो गया सिक्सटी। छः सौ रुपये का खर्चा होना चाहिए था, इसने किया सात सौ रुपये का एक्चुअल, तो ये भी हंड्रेड की नेगेटिव हो गया। साढ़े पाँच सौ का खर्चा होना चाहिए था, इसने किया छः सौ का, तो फिफ्टी नेगेटिव हो गया। सात सौ पच्चीस का खर्चा होना चाहिए था, इसने किया सात सौ चालीस का, फिफ्टीन नेगेटिव हो गया। दो सौ चालीस का खर्चा होना चाहिए था, इसने किया तीन सौ का, सिक्सटी नेगेटिव हो गया। वन फिफ्टी का होना चाहिए था, वन फिफ्टी ही किया, नील नील नील। तो इसने सेविंग्स तो करी नहीं, उल्टा टू एटी फाइव का क्या कर दिया, नुकसान कर दिया। तो he is not liable for any bonus. ठीक है, तो आप लिख देंगे he is not liable for any bonus because instead of savings he has spent two rupees two eighty five extra. समझ में आई बात? श्योर, तो आप ये लिख देंगे। आपको समझ में आया पूरा क्वेश्चन, इसीलिए मैंने एग्जाम में बोला, स्टार्टिंग में बोला था बारह नंबर का अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है। एग्जाम टाइम पे इस क्वेश्चन को आप एक बार जरूर देख लीजिएगा, ओवरव्यू कर लीजिएगा, इससे आपकी सारी प्रैक्टिस हो जाएगी। और ये इसमें नोट देके जरूर आइएगा। ठीक है, चलिए अब स्टार्ट करते हैं Functional budget के साथ। देखिए Functional budget में क्या होता है कि हम ऑर्गेनाइजेशन के जो वेरियस फंक्शंस होते हैं, that is sales, production, raw material purchase करना, इन सब के लिए बजट बनाते हैं। लेकिन इसकी आपको एक हिरार्की ध्यान रखनी है। सबसे पहले देखिए हमेशा जो है ऑर्गेनाइजेशन में बनता है सेल्स बजट, उसके बेसिस पे प्रोडक्शन मैनेजर बनाता है प्रोडक्शन बजट, क्योंकि देखिए सेल्स के एस्टिमेट आएंगे तो प्रोडक्शन का एस्टिमेट प्लान होगा। अब प्रोडक्शन का जब एस्टिमेट प्लान होगा तो उसके बेसिस पे एस्टिमेट होता है कि रॉ मटेरियल की कंजम्पशन कितनी होगी, और उस कंजम्पशन के बेसिस पे बनता है कि हमें रॉ मटेरियल कितना खरीदना पड़ेगा। फिर उसी प्रोडक्शन के बेसिस पे हम देखते हैं कि हमें कितने लेबर आवर्स चाहिए होंगे और कितने मशीन आवर्स हमें चाहिए होंगे। तो एक हिरार्की में बनता है, ऐसा नहीं है कि आप सीधे पहले रॉ मटेरियल परचेज बजट बना लेंगे। आपको सबसे पहले सेल्स बजट बनाना पड़ेगा, फिर प्रोडक्शन बजट बनाना पड़ेगा, फिर आप ये सारे जो बजट हैं इस तरीके से बना पाएंगे। तो ये आपको छोटी सी बात ध्यान रखनी है, बाकी जो क्वेश्चन में इंस्ट्रक्शन होगी फिर उस हिसाब से हमें चीज़ें करनी है। आप इसे नोट डाउन करिए, फिर क्वेश्चन पे आते हैं। चलिए, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, एग्जाम के अंदर बारह से चौदह मार्क्स में क्वेश्चन आ सकता है। Single product company estimated its sales for the next year quarter wise as under. Quarter one में इतनी सेल, क्वार्टर टू में इतनी, क्वार्टर थ्री में इतनी, क्वार्टर फोर में, ये उन्होंने सेल्स एस्टिमेट करी। ओपनिंग स्टॉक फिनिश गुड का है दस हज़ार units and the company expects to maintain the closing stock of finish goods of सोलह हज़ार दो सौ पचास यूनिट। और कंपनी मान के चलती है कि उसे क्लोजिंग स्टॉक इतना चाहिए होगा at the end of the year. Production pattern कुछ इस तरीके से है कि कंपनी हर क्वार्टर में eighty percent of the sales of the current quarter, मतलब उस क्वार्टर में जितनी सेल्स होनी है उसका अस्सी परसेंट प्रोड्यूस करती है और बीस percent of the sales of the next quarter. मतलब समझे, क्वार्टर वन के अंदर कंपनी प्रोडक्शन कैसे प्लान करती है कि जितनी उस क्वार्टर की सेल है, कितनी है, तीस हजार है, तीस हज़ार है, तो उसका एटी परसेंट इस क्वार्टर में बनाएगी, कितना हो गया चौबीस हज़ार, और अगले क्वार्टर का सैंतीस पाँच सौ उसका ट्वेंटी परसेंट बनाएगी, ठीक है। इस तरीके से जो है कंपनी अपनी प्रोडक्शन प्लांट करती है पूरी की पूरी, मतलब क्वार्टर वन की ये प्रोडक्शन होगी, समझ में, and so on. Opening stock raw material का इतना है, क्लोजिंग स्टॉक इतना मेंटेन करना है, each unit of finish good में दो किलो रॉ मटेरियल लगता है, okay. Company proposes to purchase the entire requirement of raw material in the first three quarter. जितना भी रॉ मटेरियल की जरूरत होगी कंपनी पहले तीन महीने में उसे खरीद लेगी, और किस प्रपोर्शन में खरीदेगी, क्वार्टर वन में तीस परसेंट माल खरीदेगी, क्वार्टर टू में फिफ्टी परसेंट, क्वार्टर थ्री में ट्वेंटी परसेंट, तो टोटल देखिए हंड्रेड परसेंट परचेज हो गई। और किस रेट पे परचेज करेगी वो भी आपको गिवन है। The value of opening stock of raw material in the beginning of the year was twenty thousand. जो रॉ मटेरियल की ओपनिंग स्टॉक की वैल्यू थी वो बीस हज़ार है। You are required to present the following for the next year quarter wise. अब आपको ये सब बनाना है। देखिए क्वेश्चन का एक ओवरव्यू आपको मिल गया। क्वेश्चन में आपको सेल्स गिवन है चारों क्वार्टर की, प्रोडक्शन पैटर्न गिवन है कि किस तरीके से होगा, रॉ मटेरियल का उसने बता रखा है कि हर यूनिट को बनाने में दो किलो रॉ मटेरियल लग जाता है, ओपनिंग स्टॉक आपको रॉ मटेरियल का गिवन है, closing stock, raw material purchase का पैटर्न आपको गिवन है। उसने फिर आपको ये चार बजट बनाने को बोले हैं, कोई दिक्कत नहीं है, बड़े आराम से हम ये सारी चीज़ें कर लेंगे। देखिए सबसे पहले आप एक छोटी सी चीज़ जो देखेंगे, सेल्स आप देखिए आपको गिवन है thirty, this this this, yes और नो। तो ये आपने सेल्स लिखी कि आपकी एक्सपेक्टेड सेल्स कितनी है। आप इन सब का टोटल करेंगे तो this comes out to be one five three seven five zero, ठीक है। अब उसने आपको क्या बोला था, प्रोडक्शन कैसे करनी है, eighty percent of the sales of current quarter and बीस percent of the next quarter. Production eighty percent of the sales in current quarter, production twenty percent of sales of the next quarter. तो तीस हजार का एटी परसेंट है ये, और यहाँ पर थर्टी सेवन फाइव हंड्रेड का ट्वेंटी परसेंट, ठीक है। फिर यहाँ पर ये थर्टी सेवन फाइव हंड्रेड का एटी परसेंट और यहाँ पर थर्टी थ्री थाउजेंड का ट्वेंटी परसेंट, फिर यहाँ पर फोर वन टू फाइव जीरो का एटी परसेंट और यहाँ पर फोर्टी फाइव थाउजेंड का ट्वेंटी परसेंट। देखो कितना आसान है और घबराते हो, कुछ है इसमें का एटी परसेंट। अब ये कैसे आया सर, हमें नेक्स्ट क्वार्टर की तो सेल नहीं पता, उसी के लिए ये बना रहा था। देखो हमें क्लोजिंग स्टॉक कितना मेंटेन करना है फिनिश गुड का, सोलह दो सौ पचास, देखो इतनी हमें सेल करनी है और इतना हमें क्लोजिंग स्टॉक मेंटेन करना है, मतलब जो टोटल माल हमें चाहिए वो कितना चाहिए, 1,70,000, जिसमें से हमारे पास 10,000 का ओपनिंग स्टॉक है। तो हमें करंट ईयर में प्रोडक्शन कितनी करनी पड़ेगी, 1,60,000। नहीं आया समझ? वेरी गुड। अब मैं दोबारा से समझाता हूँ भाई। ओपनिंग स्टॉक में आप प्रोडक्शन यूनिट्स वाइज सोचो, प्रोडक्शन करने से माल बढ़ जाएगा और सेल करने से माल कम हो जाएगा। तो जितना ओपनिंग स्टॉक था उसमें प्रोडक्शन ऐड कर दोगे, सेल्स माइनस कर दोगे, तो ही तो आपका क्लोजिंग स्टॉक बचेगा in terms of units. Suppose आपके पास 10,000 यूनिट्स थी, आपने प्रोडक्शन करी कुछ यूनिट्स की, ठीक है, उसमें से सेल करी कुछ यूनिट्स की, तो बाकी जो बचा क्लोजिंग स्टॉक। तो अब आपको अगर प्रोडक्शन निकालनी है तो आपका क्या पास फॉर्मूला क्या बनता है, आप देखो प्रोडक्शन आपको निकालनी है तो क्लोजिंग स्टॉक सेल्स उधर जाके ऐड हो जाएगा और ओपनिंग स्टॉक माइनस। तो आप देखो यहाँ पे मैंने वही किया, क्लोजिंग स्टॉक सेल्स को ऐड किया, ओपनिंग स्टॉक को माइनस। तो हमें करंट ईयर में प्रोडक्शन कितनी चाहिए, 1,60,000। समझ में आ गया? श्योर। अब 1,60,000 यूनिट्स की प्रोडक्शन चाहिए और आप देखिए इन सब का सम करके 24,000, 7,500, 30,000, 8,250, 33,000, 9,000, 36,000 कि हम ऑलरेडी कितनी प्रोडक्शन प्लान कर चुके हैं। 160 हमें चाहिए और इन सब का सम देखिए this comes out to be 147,750, 24,000 plus 7,500 plus 30,000 plus 8,250 plus 33,000 plus 9,000 plus 36,000, ठीक है, इतनी हम कर चुके हैं। तो ये आपको लास्ट उसमें प्रोडक्शन करनी पड़ेगी। यही एक मेन चीज़ थी, बाकी क्वेश्चन में कुछ था ही नहीं, था ही क्या बाकी, तो सिंपल था। समझ में आया आपको? पक्का श्योर क्लियर है? फटाफट नोट करिए फास्ट। जो रेड इंक से है सर वही नोट करने की ज़रूरत है, जो ब्लू इंक वाला है वो एग्जाम में करने की ज़रूरत नहीं है, बेशक आप अपनी अंडरस्टैंडिंग के लिए नोट कर लीजिएगा डिफरेंट पेन से। फिर रॉ मटेरियल कंजम्पशन बजट, अब देखिए प्रोडक्शन हमें पता लग गया, तो देखिए प्रोडक्शन आपको पता लग गई हर क्वार्टर की 24 प्लस 7500 31,500, क्वार्टर टू में 30 प्लस 8250 38,250, सेम वे क्वार्टर थ्री में सम करके लिख देंगे 42, और क्वार्टर फोर में दोनों का सम करके लिख देंगे 48,250। अब एक यूनिट में 2 किलो रॉ मटेरियल लगता है, तो दोनों को आपस में इंटू कर दीजिए तो कंजम्पशन आ गई टोटल कि कितना रॉ मटेरियल किस क्वार्टर के अंदर आपका कंज्यूम होगा, ठीक है। ये मैंने कंजम्पशन शॉर्ट में लिख दिया, पर आप मत लिखिएगा, ये बात ध्यान रखनी है, ठीक है। तो ये आ गया statement showing raw material consumption budget. अब इसके बाद थर्ड आपका रॉ मटेरियल परचेज बजट आपको बताना है। तो देखिए सबसे पहले आप एक चीज़ समझिए, यहीं सिखा देता हूँ। जो भी ओपनिंग स्टॉक है रॉ मटेरियल का, ठीक है, अगर आप परचेज करते हैं रॉ मटेरियल को तो रॉ मटेरियल बढ़ जाता है, और अगर आप कंजम्पशन करते हैं रॉ मटेरियल की तो रॉ मटेरियल क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, और जो बचेगा वो क्या है, क्लोजिंग स्टॉक। अब क्लोजिंग स्टॉक आपको रॉ मटेरियल का पता है, देखिए 5000, और ओपनिंग पता है आपको 10,000, ये आपको पता है, ये आपको पता है, सॉरी क्लोजिंग स्टॉक पता है, और कंजम्पशन अभी आपने निकाल ली दे सारी की सारी, आप इन सब का सम कर दीजिए, या इससे अच्छा तरीका है, टोटल प्रोडक्शन आपकी 1,60,000 होनी है, मल्टीप्लाई बाय 2 कर दीजिए, सीधे 3,20,000 केजी आपकी कंजम्पशन है। आप बेशक इसका सम करके देख लीजिए, वो भी आपका सेम ही आ रहा होगा, कोई उसमें प्लस माइनस नहीं आ सकता, ठीक है, क्योंकि प्रोडक्शन आपकी टोटल 160 है, वो हमने यहाँ पे निकाला था, तो उससे इंटू टू कर दीजिए, इसका सम ले लीजिए, बात एक ही है, इसका सम भी आप देखेंगे 320 आ रहा है। तो अब मुझे अगर परचेज निकालनी है रॉ मटेरियल की, तो सबसे पहले कितना रॉ मटेरियल परचेज करना पड़ेगा, इसके लिए क्लोजिंग स्टॉक में आप जो कंजम्पशन है रॉ मटेरियल की वो ऐड करिए, और जो ओपनिंग स्टॉक है वो माइनस करिए, ठीक है। तो देखिए क्लोजिंग स्टॉक इतना चाहिए, रॉ मटेरियल की कंजम्पशन इतनी है, उसमें ओपनिंग स्टॉक माइनस, तो इतना आपको raw material to be purchased हो गया, ठीक है। ये आपको रॉ मटेरियल परचेज करना है। अब इसके बाद देखिए किस रेशो में परचेज करना है वो आपको ऑलरेडी गिवन है, 30, 50 और 20, यस और नो, इस रेशो में आपको परचेज करना है। क्वार्टर फोर में कोई भी परचेजेस नहीं है, तो क्वार्टर 1, 2, 3, 4, 4 में नील, और इतना कितना परचेज करना है वो आपने निकाल ही लिया, तो इसका 30% यहाँ पे, 50% यहाँ पे और 20% यहाँ पे, इतना केजी जो है आप रॉ मटेरियल हर क्वार्टर के अंदर परचेज करेंगे, ठीक है। और रेट पर केजी कितना है, 2 3 4, देख रहे हैं आप, तो 2 3 4 आपका रेट है, उससे आप इंटू कर देंगे तो आपका वैल्यू में भी आ जाएगा कि कितनी वैल्यू का रॉ मटेरियल आपको हर क्वार्टर के अंदर परचेज करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये भी आपकी रिक्वायरमेंट पूरी होती है। देखिए क्वेश्चन के अंदर आपको लैंग्वेज समझनी है कि लैंग्वेज क्या है, उसके बेसिस पे आप चीज़ें कर सकते हैं। जब तक आप लैंग्वेज नहीं समझेंगे इसमें कोई कॉन्सेप्ट नहीं होता कि इस तरीके का ही क्वेश्चन आएगा। आप अगला क्वेश्चन करेंगे वो एकदम डिफरेंट होगा। उस हर कंपनी की अपनी स्कीम है, उनकी अपनी रॉ मटेरियल किसमें कितना लगना है, सबकी अपनी स्कीम है। सिर्फ आप एक ही चीज़ समझ सकते हैं कि पहले कौन सा बजट बनेगा, फिर कौन सा बनेगा, फिर कौन सा, उसके बाद बजट कैसे बनेगा, सिंपल सी स्टेटमेंट आपको लिखनी है पर्टिकुलर्स, और वो अंदर का क्या होगा वो सारा आपको ऑन the spot question पढ़ के डिजाइन करना पड़ेगा। उसमें कोई भी दिक्कत नहीं आती है, बहुत सिंपल, फ्री के नंबर है मैं तो कह रहा हूँ। कोई कॉन्सेप्ट एकदम वो है ना कि आप प्लेन इंग्लिश की तरह पढ़ते रहो। फिर स्टोर लेजर कार्ड बनाना है of raw material using FIFO method, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए price store ledger FIFO method, quarter one, opening balance दस हज़ार के जी है, दो रुपये के हिसाब से साठ हज़ार का, हाँ या ना, श्योर। अब आपने परचेज किया नाइन्टी फोर फाइव हंड्रेड, दो रुपये के हिसाब से वन एटी नाइन, हाँ या ना। और कंजम्पशन कितनी होगी क्वार्टर वन में, sixty three K G, sixty three thousand K G होगी, तो इसी में से हो जाएगी आपकी। तो क्लोजिंग स्टॉक कितना बचेगा, this plus this minus this, forty one five hundred, दो रुपये के हिसाब से कितना हो गया, एटी थ्री थाउजेंड। अब ये जो इधर क्लोजिंग स्टॉक है क्वार्टर टू का, वो आपका ओपनिंग स्टॉक बनेगा दो रुपये के हिसाब से। फिर आपने क्वार्टर टू में कितना रॉ मटेरियल परचेज किया, one five seven five hundred, तीन रुपये के हिसाब से, one five seven five hundred, तीन रुपये के हिसाब से कितना, four seven two five hundred. अब क्वार्टर टू आपको रॉ मटेरियल कितना चाहिए, सेवेंटी सिक्स फाइव हंड्रेड, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर सेवेंटी सिक्स फाइव हंड्रेड आपको चाहिए, जिसमें से फीफो मेथड हमें लेना है, तो फोर्टी वन फाइव हंड्रेड दो रुपये वाला ये जाएगा, हाँ या ना। अब सेवेंटी सिक्स फाइव हंड्रेड में से फोर्टी वन फाइव हंड्रेड चला गया तो बाकी बचा थर्टी फाइव थाउजेंड, तो वो आप इसमें से जो है वो इशू करेंगे तीन रुपये वाले में से। अरे भाई ये सब करके आ रहे हो मटेरियल चैप्टर में, ठीक है। बस ये है कि फॉर्मेट वो वर्टिकल होता था, इस बार हॉरिजॉन्टल है इसमें। तो अब वन फिफ्टी सेवन फाइव हंड्रेड में से थर्टी फाइव थाउजेंड चला गया तो ये कितना बचा, अब देखिए one five seven five hundred minus thirty five thousand, one two two five hundred, three rupees के हिसाब से। फिर ये आपका यहाँ पे ओपनिंग स्टॉक बनेगा। फिर आपने कितना परचेज किया, देखिए सिक्सटी थ्री थाउजेंड के जी, चार रुपये के हिसाब से, तो ये आपका आ गया। अब आपकी कंजम्पशन रिक्वायरमेंट कितनी, एटी फोर थाउजेंड के जी, तो यहाँ वन टू टू फाइव हंड्रेड है, इसी में से शुरू इशू हो जाएगा सारा, हाँ या ना। तो अब वन टू टू फाइव हंड्रेड में से ही एटी फोर थाउजेंड चला गया, तो जो बैलेंस बचा कितना बचा भाई, थर्टी एट फाइव हंड्रेड, हाँ या ना। और ये वाला एज इट इज़ यहाँ पर, तो ये तीन रुपये के हिसाब से, चार रुपये के हिसाब से आप उसे वर्टिकल भी बना सकते हैं, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है कि सर ऐसे ही करना ज़रूरी है क्या, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है, जैसे मर्जी करिए। तो थर्टी एट फाइव हंड्रेड तीन रुपये के हिसाब से और सिक्सटी थ्री थाउजेंड फोर रुपये के हिसाब से एज इट इज़ आगे। क्वार्टर फोर में कोई परचेजेस नहीं है। अब क्वार्टर फोर में देखिए कोई परचेजेस नहीं है और हमें चाहिए कितना, नाइन्टी सिक्स फाइव हंड्रेड, ninety six five hundred हमें चाहिए, तो थर्टी एट फाइव हंड्रेड तो ये दे देंगे हम, ठीक है। अब नाइन्टी सिक्स फाइव हंड्रेड में से थर्टी एट फाइव हंड्रेड आप माइनस करिए, फिफ्टी एट थाउजेंड बचता है, तो वो इसमें से आपका इशू हो जाएगा, ठीक है, फोर रुपीज़। तो सिक्सटी थ्री में से फिफ्टी एट अगर इशू हो गया तो बचा कितना आपका, फाइव थाउजेंड, चार रुपये के हिसाब से ट्वेंटी थाउजेंड। समझ में आएगा। तो ये आपका फुल फ्लैश क्वेश्चन जो आपने किया, मैंने कहा twelve to fourteen, in fact sixteen marks तक का भी आ सकता है, मैंने स्टोर लेजर पे ध्यान नहीं दिया था इसके, तो कायदे से तो ये क्वेश्चन फोर्टीन टू सिक्सटीन की रेंज का आपका पूरा का पूरा कंप्लीट होता है, ठीक है।
जो आपकी बुक में है क्वेश्चन मैं आपको करा रहा हूँ, that is more than sufficient, इससे बाहर कुछ भी नहीं है। सिर्फ आप इतना कर लीजिए, Budgetary Control खत्म होता है और इसी तरह की लैंग्वेज आपको देखने को मिलेगी। इसके बाद एक क्वेश्चन इसके ऊपर और प्रैक्टिस करते हैं फटाफट। ये आप सारा खुद करिए, जहाँ फिर दिक्कत आए वहाँ पे आप देखिएगा कि कहाँ आप फंस रहे हैं। ठीक है जी, चलिए ये बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन और एग्जाम में अगर ये क्वेश्चन आता है तो 16 से 20 नंबर तक का ये क्वेश्चन आ सकता है और इस क्वेश्चन से आपकी सारी की सारी पूरे बजट की आपकी प्रैक्टिस हो जाती है। इनफैक्ट आप चाहें तो एग्जाम में सिर्फ ये वाला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 3, ये दो क्वेश्चंस आप रिवाइज कर लीजिएगा, आपका पूरा का पूरा जो बजट चैप्टर है वो रिवाइज हो जाएगा। आप लिख लीजिए बेशक चैप्टर के टॉप पे कि at the time of exam, लिख लो ये बात, सिर्फ question at the time of exam revise question number 3 and 5। 3 आप कर चुके, फिफ्थ ही आप कर रहे हैं। चलिए स्टार्ट करें। पहले आप पूरा समझिएगा, उसके बाद फिर आप अपने आप करिएगा। अभी आप पेन जरा साइड रख दीजिए। A company is engaged in the manufacturing of specified sub-assemblies required for certain electronic equipment. कोई इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट है तो उसके लिए कुछ सब असेंबलीज की ज़रूरत होती है और वो कंपनी मैन्युफैक्चर कर रही है। The company envisages that it in the forthcoming month December the sale will took in the pattern of 3:4:2। मतलब उन्होंने अपना प्रोडक्ट मिक्स बता दिया आपको कि किस रेशो में सेल होगी of sub assemblies A C B, M C B and D P. ये तीन प्रोडक्ट जो है कंपनी बनाती है और उसकी किस रेशो में सेल होगी 3:4:2। मतलब 3 यूनिट अगर ए सी बी के बिकेंगे तो 4 यूनिट एम सी बी के और 2 यूनिट डी पी के। ठीक है, अब ये सब असेंबली है, उनके सेलिंग प्राइसेस आपको गिवन है। ठीक है, फिर कंपोनेंट रिक्वायर्ड, देखिए एसीबी को बनाने के लिए या एमसीबी को बनाने के लिए, डीपी को बनाने के लिए क्या क्या कंपोनेंट चाहिए? Base board, IC zero eight, IC twelve, IC two six. So basically these are the four components, और you can say in simple language these are the four raw materials. उसके नाम उसने टेक्निकल दिया, हमें इससे कोई मतलब नहीं है। तो देखिए एसीबी के लिए आपको एक बेस बोर्ड चाहिए, 8 IC zero eight, four IC twelve और 2 IC two six. Same way MCB की डिटेल्स गिवन है, कितना रॉ मटेरियल चाहिए आपको, और डीपी के लिए क्या क्या रॉ मटेरियल चाहिए वो आपको सारा गिवन है। ठीक है, परचेज प्राइस, देखिए प्रैक्टिकली ऐसे ही होता है पूरा बजट, इसलिए मैंने कहा क्वेश्चन बहुत अच्छा है। परचेज प्राइस, एक बेस बोर्ड का परचेज प्राइस है 60 रुपये, IC zero eight का 20 रुपीज़, इसका 12 रुपीज़ और इसका 8 rupees. The direct labour time and variable overheads required for each sub assemblies. देखिए ये तो थी आपके पास रॉ मटेरियल की डिटेल, यहाँ उसने आपको डिटेल दी है लेबर की प्लस वेरिएबल ओवरहेड की, यहाँ पर पूरी की पूरी। और कैसे दी है देखिए एसीबी में, अब देखिए लेबर आवर्स भी दो तरह के, ग्रेड ए ग्रेड बी, दिख रहा है आपको। एसीबी में आपको ग्रेड ए के 8 लेबर आवर्स चाहिए और इसके 16 चाहिए, लेबर आवर्स गिवन है।
एमसीबी में इसके 6 डायरेक्ट लेबर आवर्स चाहिए, इसके 12, डीपी में इसके 4 और इसके 8। डायरेक्ट वेजेस पर आवर यहाँ 5 रुपीज़ है और यहाँ पर 4 रुपीज़ है, ठीक है। अब वेरिएबल ओवरहेड्स अगर आप देखें तो वो सीधा सीधा आपको अमाउंट गिवन है पर यूनिट का। चलिए फिर the labour works 8 hours a day and 25 days a month, ये भी उसने आपको बता दिया। Opening stock of sub assemblies and components, जो सब असेंबलीज हैं एसीबी, एमसीबी, डीपीपी, उनका ओपनिंग स्टॉक और जो कंपोनेंट्स हैं आपके base board, IC zero eight, IC twelve, IC two six, उसके ओपनिंग स्टॉक आपको गिवन है। ये देखिए इनके ओपनिंग स्टॉक इतने हैं और जो ये रॉ मटेरियल है इसके ओपनिंग स्टॉक इतने हैं। ये आपके लिए क्या है, फिनिश गुड, ठीक है, सबके ओपनिंग स्टॉक गिवन है। Fixed overhead for the month इतने आएंगे एंड मंथली प्रॉफिट जो है वो 12 लाख रुपए का टारगेट है। अरे वाह। The company is engage for a production of closing for a sorry the company is eager for a reduction of closing inventories for December 2002 of sub assemblies and components by 10%. जो क्लोजिंग स्टॉक होगा वो इस ओपनिंग स्टॉक से 10% कम होगा, ठीक है, as compare to the opening stock. लिख लीजिए इसके आगे। तो अगर ओपनिंग स्टॉक ये 800 है एसीबी का, तो क्लोजिंग स्टॉक कितना होगा, 720। इसका 1200 है तो इसका क्लोजिंग स्टॉक 1080। तो उसने इनडायरेक्टली आपको सारी क्लोजिंग स्टॉक की भी इंफॉर्मेशन दे दी। Prepare the following budget for December: sales budget, production budget, raw material budget या कंपोनेंट यूसेज बजट, एक ही बात है। फिर रॉ मटेरियल परचेज बजट। अब देखिए उसी ऑर्डर में है, सेल्स बजट बनाओ, फिर प्रोडक्शन बजट बनाओ, फिर रॉ मटेरियल कंजम्पशन बजट बनाओ, फिर रॉ मटेरियल परचेज बजट बनाओ। सारे बजट्स इसमें आपको बनाने हैं और देखिए एक सीक्वेंस में उसने आपको दिया है, और फिर लेबर आवर बजट आपको बनाना है, ठीक है। तो देखिए सेल्स बजट हमें बनाना है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन आप ये बताइए क्या आपको पूरे क्वेश्चन में ये कहीं गिवन है कि हमारी दिसंबर के अंदर कौन से कंपोनेंट की कितनी सेल होगी? आपको उसने कुछ इंफॉर्मेशन दे दी किस रेशियो में सेल होगी, 3:4:2। उसने आपको सेलिंग प्राइस बता दिया, उसने आपको सारी की सारी कॉस्ट डिटेल्स दे दी कि क्या कॉस्टिंग है, उसने आपको डिजायर्ड प्रॉफिट बता दिए कि मुझे कितने प्रॉफिट्स चाहिए। ये सब तो उसने मेरे आपको बता दिया, ये सब क्वेश्चन के अंदर गिवन है, यस और नो। लेकिन किस प्रोडक्ट की कितनी क्वांटिटी बिकेगी इसके बारे में उसने आपको कुछ भी नहीं बताया। कोई घबराने वाली बात नहीं है। अगर आपको ये चार चीजें पता हैं, प्रोडक्ट मिक्स पता है दैट इज रेशो, इसको प्रोडक्ट मिक्स भी बोलते हैं, सेलिंग प्राइस पता है, कॉस्ट डिटेल्स पता है, डिजायर्ड प्रॉफिट पता है, तो आप ये निकाल सकते हैं कि आपको किस प्रोडक्ट की कितनी यूनिट्स बेचनी पड़ेगी ताकि आपका प्रॉफिट आ जाए। और वो कैसे निकलेगा बड़े ध्यान से देखिएगा, आराम से एक एक रिलैक्स होकर आपने सारी की सारी चीजें देखनी है।
देखिए तीन प्रोडक्ट हैं, ACB, MCB, DP, हाँ या ना। तीनों का सेलिंग प्राइस आपको गिवन है 520, 500 और 350। आप देखिए यहाँ पर आपको ये गिवन था 520, 500 और 350, यस और नो। अब आपको वेरिएबल कॉस्ट की डिटेल्स गिवन है। देखिए सबसे पहले बेस बोर्ड एक लगेगा, क्या प्राइस है 60 रुपीज। देखिए यहाँ इसने क्वेश्चन में पर यूनिट नहीं लिखा, लेकिन ये बाय डिफॉल्ट पर यूनिट ही माना जाएगा, ठीक है। एक रुपये, सॉरी एक बेस बोर्ड चाहिए 60 रुपए का, यहाँ भी एक चाहिए, यहाँ भी एक चाहिए, और एक बेस बोर्ड है कितने का, 60 रुपए का। तो देखिए 60, 60, 60, ठीक है। इसके बाद IC 08 एक यूनिट 20 रुपए की है, यहाँ कितनी यूनिट चाहिए आपको, 8, तो 20 इंटू एट कितना आता है, 160। मैं लिख देता हूँ आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए, ठीक है। देखिए 20 यूनिट चाहिए और यहाँ पर 8। फिर यहाँ पे 2 यूनिट चाहिए तो 20 इंटू टू फोर्टी, और इसके लिए भी 2 चाहिए तो 40, तो देखिए 40 और 40। फिर IC 12 पे आइए, सेम वे, बहुत सिंपल है बेटा, आप मुश्किल होता है पढ़ाते ही नहीं। 12 इंटू फोर फोर्टी एट, मैं सब्जेक्टिव वो पढ़ाता हूँ जो आसान है। तो 12 इंटू फोर कितना हो गया, 48, ठीक है। इसके बाद 12 इंटू टेन कितना हो गया, 120। फिर 12 इंटू फोर कितना हो गया, 48। फिर IC two six, eight into two कितना हो गया, 16, 48, 64, ठीक है। तो देखिए 16, 48 और 64 सारा हो गया वीर। अब आ जाओ लेबर्स पे। ACB के लिए ग्रेड ए के 8 घंटे चाहिए और रेट क्या है, 5 रुपीज पर आवर, तो 8 इंटू फाइव कितना हो गया, 40, हाँ या ना। ग्रेड ए डायरेक्ट वेजेस देख रहे हैं आप। और सेम वे अगर यहाँ देखें तो MCB में 6 चाहिए तो 6 इंटू फाइव और यहाँ 4 इंटू फाइव, तो आप देखिए 6 इंटू फाइव थर्टी, फोर इंटू फाइव ट्वेंटी, समझ में आ रहा है। सेम वे इसका 16 into four, twelve into four, eight into four, ठीक है। तो देखिए 64, 48 और 32। वेरिएबल ओवरहेड सीधे सीधे गिवन है 36, 24, 24, तो आप वो एज इट इज चिपका दीजिए 36, 24, 24। अब आपको इतना तो पता है सेल्स में से सारी वेरिएबल कॉस्ट माइनस कर दूं तो क्या आ जाता है, कंट्रीब्यूशन पर यूनिट, हाँ या ना, शो। अब कंट्रीब्यूशन पर यूनिट आ गया 96 रुपीज़, 130 रुपीज़ और 62 रुपीज़, यस और नो, शो। अब उसने आपको बोला था बेटा कि जो सेल होगी वो three is to four is to seven में होगी, मतलब अगर 3 यूनिट बिकेंगी ACB की तो 4 यूनिट बिकेगी MCB की और 2 यूनिट बिकेगी किसकी, DP की। यही उसने बोला था ना, ACB, MCB और DP का रेशियो है बेटा, यस और नो, शो। तो देखिए इसको हम बोलते हैं प्रोडक्ट मिक्स। क्या बोलते हैं, प्रोडक्ट मिक्स। तो अगर हम निकालें कंट्रीब्यूशन पर मिक्स। तो इसकी तीन यूनिट्स बिकेंगी, इसकी फोर यूनिट्स बिकेंगी और इसकी two units. This is the ratio. मैं देखो एक मिक्स का रेशो क्या है, three units of ACB, four units of MCB, two units of DP. इसको मैं बोल रहा हूं this is equivalent to one mix, ठीक है, और यही रेशो में प्रोडक्ट बिकना है। तो एक मिक्स से हमारा कितना प्रॉफिट आएगा, कंट्रीब्यूशन आएगा, वो हमने निकाल लिया। This comes out to be 932। इसको मैंने क्या नाम दिया है, कंट्रीब्यूशन पर मिक्स, कि एक मिक्स से हमारा इतना कंट्रीब्यूशन आएगा। समझ में आई बात? श्योर। अब देखिए हमारे बेटा जो फिक्स्ड ओवरहेड्स आने हैं seven lakh fifty seven two hundred आने और हमें प्रॉफिट चाहिए twelve lakh rupees, yes और नो। तो आप देखो अगर हमारे फिक्स्ड ओवरहेड 757,200 आने हैं और प्रॉफिट हमें 12 लाख चाहिए, तो हमें टोटल कितने कंट्रीब्यूशन की ज़रूरत है, 19,57,200, जो हमें टोटल अमाउंट रिक्वायर्ड है, या मैं कहूँ टोटल कंट्रीब्यूशन जो हमें चाहिए भाई 932 हमारा एक मिक्स से कंट्रीब्यूशन आ रहा है। और हमें क्या क्या रिकवर करना है, हमें अपने फिक्स्ड ओवरहेड्स की पूरी रिकवरी चाहिए एज वेल एज हमें अपने प्रॉफिट्स के पूरी की पूरी रिकवरी चाहिए, हाँ या ना? श्योर। तो आपको टोटल जो कंट्रीब्यूशन चाहिए that is 19,57,200 rupees जो है आपकी ये टोटल रिक्वायरमेंट है। तो अगर आपको एक मिक्स से 932 रुपीस का कंट्रीब्यूशन मिल रहा है और आपको टोटल 19,57,200 रुपीस की रिक्वायरमेंट है, तो आपको टोटल मिक्स कितने बेचने पड़ेंगे, number of mix required to be sold for desired margin या डिजायर्ड कंट्रीब्यूशन, तो आपको बेचने पड़ेंगे ऐसे 2100 मिक्स, जब जाकर आपको 19,57,200 की जो रिक्वायरमेंट है, जो ये अमाउंट आपको रिक्वायरमेंट है वो मिल पाएगा। मेरी बात समझ में आ रही है आपको? श्योर। हमने दोबारा रिपीट करता हूँ, सेल्स में से सारी वेरिएबल कॉस्ट माइनस करी, कंट्रीब्यूशन आ गया। कंट्रीब्यूशन हमने एक मिक्स से निकाल लिया, कितना आता है, और उसके बाद हमने देखा हमें कितने ज़रूरत है, हमें फिक्स्ड ओवरहेड्स रिकवर करने हैं, हमें प्रॉफिट्स चाहिए, टोटल इतना अमाउंट चाहिए, येस और नो। तो दिस डिवाइडेड बाय 932, ये हमारा आ गया 2100 मिक्सेस जो हमें बेचने पड़ेंगे to have the requirement amount of profits as well as to cover up the fixed overheads. देखिए ये वाला पार्ट जो अभी आपने किया, उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। वैसे ये पार्ट जो है मार्जिनल कॉस्टिंग का है, बीच बीच में मार्जिनल कॉस्टिंग आपने पहले भी देखा, एक दो जगह आ चुकी है, अब हमें नेक्स्ट चैप्टर वही पढ़ना है, ठीक है, लेकिन ये उसके अंदर और डिटेल में पढ़ा जाएगा। वैसे कुछ है नहीं इसके अंदर कि आपको समझ में ना आए, बहुत सिंपल। इतना हमें एक मिक्स से मिल रहा है और हमें चाहिए इतना, तो टोटल हमें इतने मिक्स बेचने पड़ेंगे। समझ में आया? तो अब अगर इतने मिक्स बेचने पड़ेंगे, एक मिक्स में थ्री यूनिट्स हैं एबीसीबी की, फोर यूनिट्स हैं एमसीबी की और टू यूनिट्स हैं डीपी की, तो अब हमारा सेल्स बजट बन जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। Statement showing sales budget ACB, MCB, DP in terms of quantity. इक्कीस सौ मिक्स आए थे, एक मिक्स में थ्री यूनिट्स हैं एसीबी की, तो twenty one hundred into three, sixty three hundred units, yes और नो। और इसमें है फोर यूनिट्स ऑफ एमसीबी, तो twenty one hundred multiply by four, इसकी एटी फोर हंड्रेड यूनिट्स बेचनी पड़ेंगी, ये इन यूनिट्स है। और इसके मल्टीप्लाई बाय टू कितनी यूनिट्स बेचनी पड़ेंगी, फोर्टी टू हंड्रेड। समझ में आई बात? अब सेल्स प्राइस हमें गिवन था फाइव ट्वेंटी, फाइव हंड्रेड और थ्री फिफ्टी, तो हमने ये जो यूनिट्स आई इसको उसकी सेल्स प्राइस से इनटू कर दिया ताकि सेल्स बजट हमारा वैल्यू के टर्म्स में भी आ जाए, क्योंकि उसने आपको क्वांटिटी में भी मांगा था और वैल्यू में भी। समझ में आई बात? बहुत ही सिंपल, कुछ इसमें ऐसा टेक्निकल नहीं है। और मैंने क्यों बोला सोलह से बीस नंबर का क्वेश्चन, वो इसी वजह से बोला कि बहुत अच्छी चीज़ इसमें आपको सीखने को एक पॉइंट मिलता है कि सेल्स बजट ऑल्टरनेटिवली कैसे बनाया जा सकता है। और प्रैक्टिकली बताऊं तो बनता ही ऐसे, टारगेट्स इसी हिसाब से दिए जाते हैं कि हर डिपार्टमेंट को कितनी सेल करके देनी है। समझ में आई बात? श्योर। चलिए अब इसके बाद हम मूव ऑन करेंगे नेक्स्ट उस पर, that is the production budget. देखिए सेल्स बजट आ गया तो production budget can be easily drafted. How, बड़े ध्यान से देखिएगा। मैंने आपको ये बात पहले भी बताई थी कि ओपनिंग स्टॉक है, हाँ या ना, उसमें प्रोडक्शन करने से आपका माल स्टॉक बढ़ जाता है और सेल करने से आपका माल कम हो जाता है, तो आपके पास क्या आ जाता है, क्लोजिंग स्टॉक। यस और नो। तो ओपनिंग स्टॉक अगर आपको प्रोडक्शन निकालनी है, सॉरी, तो आप क्या करेंगे, क्लोजिंग स्टॉक में सेल्स प्लस कर दीजिए और ओपनिंग स्टॉक माइनस कर दीजिए। ये है यूनिट्स टर्म में, किसके टर्म्स में, यूनिट्स, कि भाई जितना ओपनिंग स्टॉक था प्रोडक्शन करने से उतना माल बढ़ जाएगा, सेल करने से माल कम हो जाएगा, तो बचेगा क्या, क्लोजिंग स्टॉक। तो अगर प्रोडक्शन निकालनी है तो closing stock plus sales minus opening stock. Same way बेटा, सेल्स आपकी आ चुकी तीनों की, क्लोजिंग स्टॉक देखिए यहाँ पर जो ओपनिंग स्टॉक गिवन था उसमें से टेन परसेंट कम कर देना है, एट हंड्रेड है तो सेवन ट्वेंटी, ट्वेल्व हंड्रेड है तो वन जीरो एट जीरो और ट्वेंटी एट हंड्रेड है तो उस हिसाब से two five two zero. So this is the closing stock.
तो ये आपका टोटल आ गया दिस प्लस दिस, और इसमें से आप जो है ओपनिंग स्टॉक क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। तो ये आपका क्या आ जाएगा कि कितनी प्रोडक्शन आपको करने की ज़रूरत है। देखिए फर्स्ट में इतना टेक्निकल पूछा, सेकंड में कुछ है ही नहीं। फिर नेक्स्ट क्या है आपका, देखिए component usage budget in quantity. Part C करने से पहले आप जो है यहां तक फटाफट अपने आप करिए और जहां आप फंसते हैं वहां के लिए आप नोट डाउन कर लीजिए, ठीक है। उसके बाद फिर सी और डी करेंगे, पहले आप यहां तक जो है सारा का सारा कर लीजिए। चलिए कंपोनेंट यूसेज बजट, अब बड़ा सिंपल है, कोई इसमें दिक्कत परेशानी वाली बात नहीं है। आप बड़े ध्यान से मेरी एक एक चीज सुनिए और समझिए। देखिए यूसेज बजट मतलब कंजम्पशन, और कंजम्पशन किस पे डिपेंड करती है, प्रोडक्शन पे, हाँ या ना। अब आपने ही निकाल लिया कि किसका कितना आपको प्रोड्यूस करना है। तीन प्रोडक्ट है, ACB, MCB, DP, कितना कितना प्रोड्यूस करना है आपको पता लग गया, और चार कंपोनेंट लगने हैं, बेस बोर्ड, IC08, IC12 और IC26। अब आप देखिए बेस बोर्ड कितने लगने थे, वन वन वन। तो अगर मुझे 6220 यूनिट्स इसके प्रोड्यूस करने हैं और ACB को प्रोड्यूस करने में एक बेस बोर्ड लगता है, तो ये कितना आ जाएगा, 6220, यस और नो। सेम वे अगर मैं देखूं MCB के लिए, वो भी एक बेस बोर्ड लगता है तो 8280 रहेगा, और यहाँ पर भी एक ही बेस बोर्ड लगता है तो 3920, यस और नो। इसके बाद आप देखिए IC08, आठ यूनिट, दो यूनिट, दो यूनिट, हाँ या ना। तो आठ यूनिट, दो यूनिट, दो यूनिट, तो 6220 यूनिट्स प्रोड्यूस करनी है, आठ यूनिट लगेंगी IC08 की, तो this multiply by this four nine seven six zero. Same way eight nine eight zero multiply by two units लगनी है और इसकी फिर टू यूनिट्स लगनी है, तो three nine two zero multiply by two. Same way आप IC12 का कर लेंगे, फोर यूनिट लगनी है एक यूनिट में ACB की, MCB की एक यूनिट बनाने में दस यूनिट लगनी है IC12 की, और DP की एक यूनिट बनाने में चार यूनिट लगनी है IC12 की। तो जो भी इसकी प्रोडक्शन है उसको आप मल्टीप्लाई कर देंगे फोर से, टेन से, फोर से, तो आपके आंसर आ जाएंगे। और सेम वे आप IC26 करेंगे तो आपको पता लग जाएगा टोटल बेस बोर्ड आपको कितने चाहिए, टोटल IC08 कितनी यूसेज होगी, IC12 की कितनी यूसेज होगी और IC26 की आपकी टोटल यूसेज कितनी होगी। देखिए सेल्स बजट बन गया तो उसके बाद तो कुछ रह ही नहीं गया ना, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, समझ में आई बात? श्योर, फटाफट इसको भी नोट कर लिए। नेक्स्ट हमारा क्या है, कंपोनेंट परचेज बजट आपको बनाना है। अब देखिए अगेन जितना ओपनिंग स्टॉक होगा प्लस जितनी कंजम्पशन, अब जितना आप परचेज करेंगे उससे आपका स्टॉक बढ़ जाएगा, ये रॉ मटेरियल के केस में कह रहा हूँ। और जितनी रॉ मटेरियल की कंजम्पशन होगी उतना स्टॉक क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, तो बचेगा क्या, क्लोजिंग स्टॉक। तो अगर मुझे परचेज निकालना है, क्या निकालना है, परचेज, तो परचेज निकालने के लिए क्या होगा, closing stock plus consumption minus opening stock. Closing stock की डिटेल्स हैं, कंजम्पशन आपने अभी सारी निकाल ही ली, किसकी कितनी होने वाली है, ओपनिंग स्टॉक आपको पता ही है। तो देखिए रिक्वायर्ड इन प्रोडक्शन ये सब अभी आपने निकाला है, one eight four two zero seven four one six zero one two three three six zero nine three four eight zero, ठीक है, ये सब अभी आपने निकाल लिया। इसके बाद आपको कितना स्टॉक मेंटेन करना है, that is closing stock, this is basically the closing stock. तो देखिए जो यहाँ वैल्यू गिवन थी उसमें सब में दस परसेंट कम कर दीजिएगा, these are the opening stocks ना, तो इसमें आप दस दस परसेंट कम कर दीजिए, one four four zero, one zero eight zero, fifty four hundred, thirty six hundred. फिर जो स्टॉक अवेलेबल है दैट इज ओपनिंग स्टॉक, उसको माइनस कर दीजिए, तो आ जाएगा आपको कितनी क्वांटिटी परचेज करनी है, ठीक है। अब आपको परचेज बजट जो है क्वांटिटी में भी बनाना है और परचेज वैल्यू टर्म्स में भी बनाना है, उसने बोला है वैल्यू ऑल्सो। तो इनके परचेज प्राइसेस आपको गिवन है सिक्सटी, ट्वेंटी, ट्वेल्व, एट, इससे आप इसे मल्टीप्लाई कर देंगे सिक्सटी, ट्वेंटी, ट्वेल्व, एट, तो ये आपका आ गया क्या, परचेज वैल्यू। समझ में आई बात? श्योर। तो ये था आपका कंपोनेंट परचेज बजट, फटाफट नोट डाउन करिए। अब इसके बाद रिक्वायरमेंट है man power budget showing the number of workers and the amount of wages payable, ठीक है। तो देखिए man power budget, labour budget किससे बनता है? देखिए पहले प्रोडक्शन बजट बन गया, उसी से रॉ मटेरियल यूसेज बजट बनेगा, उसी से सारा मैन पावर बजट बनेगा, कुछ भी जो बनेगा। अब आपको इतनी इतनी प्रोडक्शन करनी है, यस और नो, ये आपने इतनी इतनी प्रोडक्शन आपको चाहिए, और एक यूनिट प्रोड्यूस करने में ग्रेड ए के एट आवर्स लगते हैं, यहाँ पर सिक्स आवर्स लगते हैं, फोर आवर्स लिखा हुआ है ना, और ग्रेड बी के इतने इतने आवर्स लगते हैं, और प्रोडक्शन आपको कितनी चाहिए वो आपको बता ही दिया, निकाल ही लिया आपने सारा। तो बहुत ही simple statement showing man power budget, A C B, M C B, D P, इतनी प्रोडक्शन होनी है, यस और no. Grade A labour hour एक यूनिट को प्रोड्यूस करने के लिए यहाँ एट आवर्स चाहिए, यहाँ सिक्स आवर्स चाहिए, और यहाँ कितने चाहिए, फोर आवर्स। तो ये आ गया मल्टीप्लाई करके four nine seven six zero hours, ये आ गया four nine six eight zero hours, और ये आ गया one five six eight zero hours. तो टोटल लेबर आवर्स आपको ग्रेड ए के कितने चाहिए, one one five one two zero. Same way grade B के अगर आप देखें तो आपको डिटेल्स गिवन है सारी, सिक्सटीन ट्वेल्व एट, ठीक है। तो देखिए सिक्सटीन, अरे आ भाई सिक्सटीन ट्वेल्व एट, इतनी प्रोडक्शन है। तो ए को सी से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ मैं, यहाँ लिख रहा हूँ A into C. Six two two zero multiply by sixteen, nine nine five two zero, eight two eight zero multiply by twelve, nine nine three six zero, three nine six zero multiply by eight, three one three six zero. तो ये आ गया two three zero two four zero labour hours की आपको ज़रूरत है। ग्रेड ए के इतने लेबर आवर्स, ग्रेड बी के इतने लेबर आवर्स आपको चाहिए ताकि जो आपकी टारगेट प्रोडक्शन है वो पूरी हो जाए। अब उसने एक चुप्पे चुप्पे आपको एक इंफॉर्मेशन दी थी चुप चुप के एकदम, the labour hours work eight hours a day and twenty five days a month. एक लेबर पच्चीस दिन आठ घंटे काम करती है। One labour works for twenty five hours and eight days a month. तो टोटल कितने लेबर आवर्स चाहिए? टू हंड्रेड लेबर आवर्स की जो है एक लेबर की अवेलेबिलिटी है। और हमें कितने आवर्स चाहिए? One one five one two zero labour hours. और एक लेबर से हमें दो सौ लेबर आवर्स मिलते हैं, तो one one five one two zero divided by two hundred कर दीजिए सीधे, या ट्वेंटी फाइव मल्टीप्लाई बाई एट कर दीजिए, तो आ जाता है five seventy five point six, या आपका ये फाइव सेवेंटी सिक्स वर्कर्स की हमें ज़रूरत है ग्रेड ए कैटेगरी के। सेम वे ग्रेड बी के हमें two three zero two four zero labour hour चाहिए, यस और नो। और उसमें भी सेम हाल है कि twenty five hours eight days, twenty five days eight hours a day काम करते हैं, तो ट्वेंटी फाइव इंटू एट से डिवाइड किया मैंने, तो ये आ गया one one five one point two, that is one one five two workers जो है हमें ग्रेड बी के चाहिए। समझ में आई बात? अब देखिए पर मंथ वेज रेट अगर हम निकालें ग्रेड ए का, तो पच्चीस दिन आठ घंटे काम करते हैं, और ग्रेड ए के जो वर्कर्स हैं उनको हम पे करते हैं रुपीज़ फाइव पर आवर और इनको फोर पर आवर, ये सो नो, तो इंटू फाइव और इसके लिए इंटू फोर, ठीक है। तो अब अगर इतने वर्कर्स आप रखेंगे फाइव सेवेंटी सिक्स वर्कर्स और उनका एक महीने का तनख्वाह हज़ार रुपये है, तो five seventy six multiply by one thousand five lakh seventy six thousand जाएगा। और ग्रेड बी के हमें वन वन फाइव टू वर्कर्स चाहिए और उनको आठ सौ रुपये आप एक महीने के देते हैं, जो कि आपने यहाँ निकाले, तो इनको कितना जाएगा nine two one six hundred, ठीक है। तो एक कंप्लीट क्वेश्चन इसी के साथ आपका पूरा होता है। बहुत बहुत अच्छा क्वेश्चन, एग्जाम में कहीं से भी कम से कम सोलह नंबर का और अपर साइड बीस नंबर तक का ये क्वेश्चन आ सकता है, इसीलिए मैंने स्टार्टिंग में लिख दिया था एग्जाम में ये दो क्वेश्चन रिवाइज कर लीजिएगा, सारी प्रैक्टिस आपकी हो जाएगी, ठीक है। तो इसी के साथ ये आपका जो major part of this chapter है वो कंप्लीट होता है। जब आप वीडियो शुरू की होगी और जब आप क्वेश्चन कंप्लीट करेंगे अपना रजिस्टर में उतार के, तो ऑलमोस्ट आपके एक घंटे से ऊपर लग चुके होंगे। मुझे पता है वीडियो का साइज़ बेशक छोटा है लेकिन एक घंटे से ऊपर लग जाएगा आपको नोट डाउन करने में और सारी चीज़ें समझने में।
चलिए अब इसके बाद दो छोटे छोटे क्वेश्चंस और हैं, वो देखते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। Float glass manufacturing company requires you to present the master budget for the next year. देखिए Master budget में कुछ नहीं होता, एक सिंगल बजट होता है, नॉर्मल सी स्टेटमेंट होती है और इन्फॉर्मेशन के बेसिस पे हमें सब बनाना होता है। सेल्स टफन ग्लास की, बेंट ग्लास की, direct material cost is sixty percent of sales, direct wages, फिर फैक्ट्री ओवरहेड, इनडायरेक्ट लेबर में आपका workers manager, foreman per month fix है आपका, और ये पूरे ईयर का बनाना है हमें तो इंटू ट्वेल्व करना पड़ेगा। Store and spares, depreciation, light and power, repair and maintenance, other sundries, admin, selling and distribution expenses per year. तो देखिए जो इन्फॉर्मेशन है इसके बेसिस पे सिंपली आप इसे बना देंगे। Sales six lakh, two lakh is eight lakh. उसके बाद एकदम देखिए डायरेक्ट मटेरियल कॉस्ट है सिक्सटी परसेंट ऑफ सेल्स, ठीक है, आपको दिख रहा होगा। तो इसने ऐसे कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन के आप करने की ज़रूरत नहीं, आप सीधे भी कर सकते हैं सेल्स का सिक्सटी परसेंट। फिर डायरेक्ट वेजेस के लिए आपको गिवन है देखिए ट्वेंटी वर्कर्स वन फिफ्टी पर मंथ, तो twenty into one fifty into twelve, ठीक है। इन्हें कॉस्ट शीट फॉर्म में बना दिया है, आप नॉर्मल भी करते तो कोई दिक्कत नहीं थी, फाइव सिक्सटी। फिर फैक्ट्री ओवरहेड उसने आपको दिए हैं वर्क मैनेजर फाइव हंड्रेड इंटू ट्वेल्व, फिर फोरमैन फोर हंड्रेड इंटू ट्वेल्व, आप देखिए। इसके बाद depreciation twelve hundred, six hundred, light and power three thousand, ये एट थाउजेंड, ठीक है, ये आपका आ गया। इसके बाद एडमिन एंड सेलिंग और अदर सन्ड्रीज वगैरह गिवन है आपको। देखिए इसने डिवाइड कर दिया इसको कैटेगरीज के अंदर, करने की ज़रूरत नहीं, आप सीधे सीधे इसके नीचे लेस करते जाइए और नॉर्मल अपना बजट पेश कर दीजिए। ये वर्क कॉस्ट आ गई, फिर एक ग्रॉस प्रॉफिट, फिर एडमिन एंड डिस्ट्रीब्यूशन एक्सपेंसेस इसने माइनस करके अलग से दिखाए तो नेट प्रॉफिट। तो इसने इस तरीके से आपको Master budget पूरा रिप्रेजेंट किया है। ऑल्टरनेटिवली सेल्स, ठीक है, और लेस कॉस्ट और सारी कॉस्ट आप माइनस करके सीधे नेट प्रॉफिट भी दिखा सकते हैं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। और अगर आप कॉस्ट शीट फॉर्म में कर पाएँ तो बेहतरीन है। सर क्या कोई नंबर कटेंगे? नहीं जी, ऐसा कुछ भी प्रोविजन नहीं कि आप उसे नॉर्मल फॉर्म में सीधे लेस करके दिखाते हैं, नेट प्रॉफिट निकालते हैं और ऐसे प्रेजेंट करते हैं तो कोई आपको एडिशनल या कुछ नंबर आपके कटेंगे, ठीक है। तो Master budget कुछ नहीं होता, एक नॉर्मल स्टेटमेंट होती है जिसके अंदर सारी डिटेल्स होती है, एक एस्टिमेटेड कॉस्ट शीट फॉर्म में ये आपका होता है। समझ में आई बात? फटाफट इसे नोट कर लीजिए फास्ट। चलिए अब कुछ बजट रेशियोज हमारे सामने हैं जो हमें पढ़नी है। इसको मैं आपको विद the help of एक सिंपल एग्जांपल सारी की सारी क्लियर करूंगा। अभी आप कुछ भी नोट डाउन मत करिएगा, सारा समझने पे फोकस रखिएगा, ठीक है। देखिए एक सिंपल से क्वेश्चन से सब समझते हैं क्या है कैसे है। Following data is available for DKG and company. Standard working hours हैं eight hours per day, five days per week और मैक्सिमम कैपेसिटी है फिफ्टी एम्प्लॉयज़ की। तो आप एक बात बताइए, अगर पचास एम्प्लॉयज़ काम करते हैं और एक एम्प्लॉय आठ घंटे पाँच दिन हफ्ते में काम करता है तो इनकी maximum capacity in budget period कितनी हो सकती है? फिफ्टी एम्प्लॉयज़ हैं, एक एम्प्लॉय एट आवर्स काम करता है फाइव डेज, ठीक है। और अगर आप देखें तो आपके पास जो डेटा है फोर वीक के लिए आपको लेना है, ठीक है, तो इंटू फोर वीक्स, तो एट थाउजेंड आवर्स या कहूँ मैं eight thousand labour hours maximum आपके एक हफ्ते में काम हो सकता है। यस और नो? श्योर। अब देखिए एक्चुअल वर्किंग जो हुई वो फोर्टी एम्प्लॉयज़ की हुई, एक्चुअली में सिर्फ चालीस एम्प्लॉयज़ ने काम किया, ठीक है। तो देखिए अगर चालीस एम्प्लॉयज़ ने काम किया, हमें पता है हमें जो स्टैंडर्ड सेट करना होता है, अपना बजट सेट करना होता है, वो अगेंस्ट एक्चुअल सेट करना होता है। यस और नो? तो अगर चालीस एम्प्लॉयज़ ने काम किया तो बजटेड आवर्स कितने निकल के आते हैं चालीस एम्प्लॉयज़ के भी अगर हम देखें तो ये है सिक्सटी फोर हंड्रेड आवर्स, या आपका ये sixty four hundred labour hours, ठीक है, ये हो गए आपके कौन से बजटेड आवर्स, ठीक है। और ये आपके कौन से आवर्स हो गए, maximum hours available in specific time period, ठीक है, या फोर वीक पीरियड भी आप इसे लिख सकते हैं, ठीक है। इसके बाद अगर आप आगे देखें, actual hours expected to be worked for four week, मतलब माना जाता है कि फोर वीक पीरियड में इतना काम होना चाहिए और standard hours to be earn per four week period is eight thousand. तो ये एट थाउजेंड तो कुछ नहीं है, ये तो हम ऑलरेडी निकाल चुके हैं। आप देखिए standard hours expected to be earn per four week period, ये चीज़ तो हम ऑलरेडी निकाल चुके हैं। आप देखिए ना, जो एट थाउजेंड इसने यहाँ दे दी वो ही तो हमने निकाली थी, यस और नो, तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। एक्चुअल आवर्स एक्सपेक्टेड होते हैं कि सिक्सटी फोर हंड्रेड तो काम होना चाहिए। अब ये तो है सारा बजटेड। अब हुआ क्या, actual hours worked in a four week period six thousand और standard hours earned in four week period seven thousand hours. ये क्या है, देखिए एक्चुअल our ये है आपके पास कि एक्चुअल आवर्स जो वर्क हुआ, ठीक है, और ये सेवन थाउजेंड आवर्स क्या है इसको समझिए, जो भी आपने आउटपुट प्रोड्यूस किया उसके अगेंस्ट आपको कितने स्टैंडर्ड आवर्स की जरूरत थी। मतलब देखिए आपने 6000 घंटे काम किया फोर वीक में, तो कुछ तो आउटपुट प्रोड्यूस किया होगा ना, तो उस आउटपुट को जो आपने प्रोड्यूस किया उसके लिए बजट के हिसाब से कितने आवर्स की रिक्वायरमेंट थी। मैं लिख देता हूं labour hours required for output produced. अब बड़े ध्यान से देखिएगा, आपके पास क्या क्या इंफॉर्मेशन आ चुकी है। एक्चुअल आवर्स आपके आ गए, standard hours for actual output हमने देख लिया, ठीक है, समझ में आ रहा है आपको। दोबारा रिपीट करता हूँ क्वेश्चन में क्या इंफॉर्मेशन है। मैक्सिमम कितने लेबर आवर्स अवेलेबल थे, इसको इन दोनों का आपस में आप इंटू करके निकाल लीजिए या उसने सीधे यहाँ पर आपको बता दिए, एक ही बात है। एक्चुअल वर्किंग हुई 40 एम्प्लॉयज़ की और कितना एक्सपेक्टेड था कि उसमें काम होगा 6400, लेकिन एक्चुअल आवर वर्क कितना हुआ 6000। और ये 7000 से मत कंफ्यूज हो, वो कह रहा है कि इस 6000 आवर्स में जो आउटपुट प्रोड्यूस हुआ उस आउटपुट को प्रोड्यूस करने के लिए जेन्युइनली कितने घंटे चाहिए थे, 7000 hours. Labours are required for output produced. अब आगे वो कह रहा है in this period there was one special holiday due to a national event, calculate the following ratios. बड़े आराम से रिलैक्स होकर देखना है। सबसे पहले आपका efficiency ratio, that is standard hours upon actual hours. ये स्टैंडर्ड आवर्स कौन से हैं? Standard hours required for output produced, जो आपने आउटपुट प्रोड्यूस किया उसके लिए कितने स्टैंडर्ड आवर्स की रिक्वायरमेंट है, अपॉन में एक्चुअल आवर्स क्या है, ये actual hours taken for output produced, ठीक है, इनटू हंड्रेड। तो देखिए बड़ा सिंपल सा है। एक्चुअल आवर्स कितने हुए 6000, स्टैंडर्ड आवर्स कितने 7000, ठीक है, 6000 और 7000 दोनों आपको गिवन ही है, तो just put it standard by actual 7 by 6, so efficiency is 116.67%। समझ में आई बात? श्योर, क्लियर है? इसमें कोई डाउट? नोट कर लीजिए फटाफट इसे। नेक्स्ट है आपका एक्टिविटी रेशियो। बेटा एक्टिविटी रेशियो क्या होता है? Standard hours upon budgeted hours. Standard hours again, standard hours required for output produced, ठीक है। अब ये बजटेड आवर्स क्या है? ये निकाले जाते हैं budgeted hours of actual employees worked. ये प्लीज़ ऐसे डिटेल में लिख लीजिएगा, नहीं तो बाद में बड़ी कंफ्यूजन होगी। और मैं तो कहूँगा आप ये फॉर्मूला ना लिख के यही लिखिए सीधे, नहीं तो एग्जाम में बहुत कंफ्यूजन हो जाता है खामा खा का, ठीक है। तो अब देखिए स्टैंडर्ड आवर्स ये आपने निकाल ही लिए थे 7, और बजटेड एक्चुअल एम्प्लॉयज़ के अगेंस्ट कितने थे भाई? एक्चुअल एम्प्लॉयज़ तो कितने काम किए 40, तो 40 के हिसाब से हमने 6400 निकाल ही लिया था, तो ये आ गया 109.375%। नेक्स्ट है आपका, पहले से नोट करिए fast, calendar ratio. Calendar ratio क्या होता है? Available working hours divided by budgeted. तो अवेलेबल 5 डेज अ वीक है और 4 वीक्स, 4 into 5 days, 20 days available थे, जो अवेलेबल हैं वो कितने हैं, 20 डेज, जबकि एक हॉलीडे पड़ गया तो काम हुआ सिर्फ 19 डेज। तो देखिए 19 बाय 20 इंटू 195%। ये तीन रेशो उम्मीद करता हूँ कोई दिक्कत नहीं। पहले यहाँ तक नोट डाउन करके सारा एक बार रिवाइज कर लीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। अब देखिए स्टैंडर्ड कैपेसिटी यूसेज रेशो क्या होती है, budgeted hours divided by maximum possible hours in a budgeted period. अब ये बजटेड आवर्स क्या हैं, सबसे पहले ये सेम है एकदम, budgeted hours of actual employees worked, ठीक है, ये तो एकदम सेम है। अब ये maximum possible hours in a budgeted period क्या है, this is the maximum capacity. Maximum capacity मतलब देखिए आपके यहाँ मैक्सिमम कैपेसिटी कितनी है, 50 एम्प्लॉइज़ की है, तो 50 एम्प्लॉइज़ का जो मैक्सिमम आवर्स बनते हैं वो आपने जो सबसे स्टार्टिंग में निकाले थे 8000 आवर्स, यस और नो। तो this is maximum possible hours in budget period is the maximum capacity labour hours, ठीक है, और बजटेड आप ऑलरेडी निकाल चुके हैं तो इसे आप रखिए, ये आपके आ गया 80%। समझ में आया, नोट करिए फटाफट। नेक्स्ट है आपका actual capacity usage ratio. Actual capacity usage ratio क्या है, actual hours worked divided by maximum possible working in a period multiply by 100। अब maximum possible working in a period क्या है, it is same the maximum capacity. तो देखिए यहाँ पर 8000 और एक्चुअल आवर्स कितना वर्क हुआ वो आपको गिवन ही है 6000, ठीक है, तो दिस इज 75%। उसके बाद actual usage of budgeted capacity ratio क्या फॉर्मूला है, actual hours worked that is 6000 और बजटेड आवर्स ये आपने निकाले में budgeted hours of actual employ 6400, तो देखिए 6000 अपॉन 6400 इंटू 100, ठीक है। तो ये बेसिकली कुछ भी नहीं है इसके अंदर, जस्ट हाँ ये चीज़ है कि ये थोड़ा सा आपको ध्यान ज़रूर रखना पड़ेगा। एफिशिएंसी तो आपने लेबर में भी पढ़ी थी, ठीक है, और उसके बाद calendar ratio is very simple. ये चार रेशियोज आपको स्पेसिफिकली ध्यान रखनी पड़ेगी और ये इतना शॉर्ट में मत लिखिएगा फॉर्मूला, जैसे मैंने कंप्लीट सेंस में आपको बताया है उतना ही कंप्लीट पूरा का पूरा फॉर्मूला लिखेंगे तभी आपके लिए ये सुखदाई रहेगा, अदरवाइज ये बड़ा दुखदाई हो जाएगा, ठीक है। तो फटाफट इसको एक बार सारा का सारा कर लीजिए और एक बार रिवाइज कर लीजिए। इसी के साथ the end of this chapter. Thank you.